हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं मनोज श्रीवास्तव स्वागत करता हूं आपका Scholar's Forum के यूट्यूब चैनल पे। तो आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूं केमिस्ट्री ONE SHOT रिवीजन में class 12th का एक पहला टॉपिक और काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है जिसका नाम है सॉल्यूशंस। चलिए टाइम को वेस्ट किए बिना हम लोग तुरंत स्टार्ट करते हैं अपने Solution Chapter का रिवीजन। सबसे पहले आता है सॉल्यूशन होता क्या है। तो सॉल्यूशन क्या है? सॉल्यूशन एक होमोजेनियस मिक्सचर है। होमोजेनियस मिक्सचर जो कि थ्रू आउट यूनिफॉर्म होता है। ऐसा मिक्सचर जो थ्रू आउट यूनिफॉर्म हो हम उसे सॉल्यूशन बोलते हैं। जैसे आपका एग्जांपल लेना हो तो आप चीनी को पानी में घोल लीजिए, चीनी को मान लीजिए नमक को पानी में घोल लीजिए, अल्कोहल को पानी में घोल लीजिए। बहुत सारे होमोजेनियस सॉल्यूशन के होमोजेनियस मिक्सचर के एग्जांपल हैं। जैसे आपकी एयर, एयर भी एक होमोजेनियस मिक्सचर है, यानी कि एयर भी आपका सॉल्यूशन है। चलिए इसी तरह सॉल्यूशन में दो पार्ट होते हैं, एक सॉल्यूट और एक सॉल्वेंट। सॉल्यूट जो होता है वो जनरली कम अमाउंट में होता है, सॉल्वेंट जो होता है वो ज्यादा अमाउंट में होता है। सॉल्वेंट की जो स्टेट होती है वही सॉल्यूशन की भी स्टेट बनती है, यह भी ध्यान देने वाली बात है। खैर सॉल्यूशन के टाइप है, जैसे आपका कंपोनेंट के बेसिस पे ये बाइनरी हो सकता है। बाइनरी मतलब दो कंपोनेंट होंगे, एक सॉल्यूट और एक सॉल्वेंट। टर्नरी हो सकता है, टर्नरी मतलब क्या हुआ आपका, एक सॉल्यूट दो, एक सॉल्वेंट दो सॉल्यूट। और आपका क्वाटरनरी हो सकता है, क्वाटरनरी मतलब एक सॉल्वेंट और तीन सॉल्यूट। तो इस तरीके से आप काफी सारे डिवीजन कर सकते हैं। इसके अलावा फिजिकल स्टेट के बेसिस पे भी सॉल्वेंट और सॉल्यूट की जो फिजिकल स्टेट है उसके बेसिस पे भी आप कई तरीके से डिवीजन कर सकते हैं। जैसे सॉल्यूट गैस हो, लिक्विड सॉल्वेंट हो, सॉल्यूट सॉलिड हो, लिक्विड सॉल्वेंट हो, सॉल्यूट लिक्विड हो, सॉल्वेंट गैस हो, ऐसा करके आप कई सारे टाइप के फिजिकल स्टेट के बेसिस में क्लासिफिकेशन कर सकते हैं। चलिए अब आते हैं कॉन्सेंट्रेशन टर्म पे। कॉन्सेंट्रेशन टर्म का मतलब ये होता है कि आपके सॉल्यूशन में रिलेटिवली कितना अमाउंट सॉल्यूट का प्रेजेंट है एज कंपेयर टू सॉल्वेंट। जैसे हमने कहा कि हमारे पास जो 100 ग्राम सॉल्यूट है तो 1000 ग्राम सॉल्वेंट है, तो अगर 1000 ग्राम सॉल्वेंट पे 100 ग्राम सॉल्यूट है तो आप बोल सकते हो भैया अगर हम लोग सॉल्वेंट को 10 गुना कम कर दें, यानी 1000 से 100 कर दें, तो सॉल्यूट भी 10 गुना कम हो जाएगा, यानी वो भी 100 से 10 हो जाएगा। तो ये रिलेटिव टर्म्स, रिलेटिव अमाउंट को एक्सप्रेस करने वाला जो टर्म होता है उसे बोलते हैं कॉन्सेंट्रेशन। कॉन्सेंट्रेशन कई तरीके से एक्सप्रेस किया जाता है, कई सारे तरीके लिखे हुए हैं। इन तरीकों से हम लोग जैसे mass percentage, volume percentage, mass by volume percentage, PPM, mole fraction, molarity, molality, normality, इनसे हम लोग एक्सप्रेस करते हैं अपना कॉन्सेंट्रेशन। ये चीज एक बार कवर की जाती है class 11th के सबसे पहला chapter some basic concept of chemistry में। तो चलिए इस चीज को हम आगे बढ़ाते हैं।
सबसे पहला है mass percentage. What is mass percentage? Mass percentage का मतलब हुआ, इसको हम लोग परसेंट डब्ल्यू बाई डब्ल्यू से डिनोट करते हैं। ये होता क्या है? ये होता है कि 100 ग्राम सॉल्यूशन में जितना भी ग्राम यानी जितना भी अमाउंट आपका सॉल्यूट है, फिर से एक बार 100 ग्राम सॉल्यूशन में जितना भी अमाउंट आपका सॉल्यूट का प्रेजेंट है उसे ही बोलते हैं परसेंट बाय मास, और उसका फॉर्मूला होता है weight of solute upon weight of solution into 100। दूसरा वॉल्यूम परसेंटेज, जिसको we by we बोलते हैं, परसेंट we by we. इसका मतलब ये होता है कि आपका अगर मान लीजिए आपके पास में कोई सॉल्यूशन है, उसके 100 एम एल में कितना आपका वॉल्यूम सॉल्यूट का प्रेजेंट है, जिसका फॉर्मूला होता है volume of solute upon volume of solution into 100। चलिए अगला है हमारा mass by volume percentage. Mass by volume percentage का मतलब वो आपने 100 एम एल सॉल्यूशन लिया, 100 एम एल सॉल्यूशन में जितना भी वेट सॉल्यूट का प्रेजेंट है उसे ही हम बोलते हैं मास बाय वॉल्यूम परसेंटेज, जिसका फॉर्मूला होता है mass of solute upon volume of solution into 100। Next आता है हमारा पार्ट्स पर मिलियन पीपीएम। पीपीएम एक बहुत ही छोटा टर्म है, ये उस सॉल्यूशन के लिए यूज होता है जो कि बहुत ही डाइल्यूट हो, हद से ज्यादा डाइल्यूट सॉल्यूशन हो, तो उनके लिए यूज होता है आपका क्या, पीपीएम यानी पार्ट्स पर मिलियन। इसका फॉर्मूला होता है number of parts of the component divided by number और total number of parts of a solution into ten to power six. यानी आपने कहा एक तरीके से सॉल्यूट का वेट अपॉन सॉल्यूशन का weight into ten to the power six, ये आपका पीपीएम का छोटा सा फॉर्मूला है। मोल फ्रैक्शन, मोल फ्रैक्शन क्या होता है? इसको एक्स से डिनोट करते हैं। मोल फ्रैक्शन का मतलब ही है कि आप मोल का फ्रैक्शन, यानी हमारे पास मान लीजिए टोटल 10 मोल्स हैं, उसमें से आपके मोल्स अगर 2 हैं तो आपका फ्रैक्शन कितना हुआ, 2/10। तो इसी तरह मोल फ्रैक्शन का फॉर्मूला होता है किसी भी सब्सटेंस ए के moles divide by total moles Na plus Nb। यानी आपने कहा अगर मोल फ्रैक्शन ऑफ ए चाहिए तो ए के मोल्स लिखिए डिवाइड बाय टोटल मोल्स कर दीजिए। अब देखिए मोल्स का भी फॉर्मूला आना चाहिए, क्लास 11 में पढ़ाया जाता है। मोल्स ऑफ सॉल्यूशन सॉल्यूट होता है, किसी भी चीज के मोल्स निकालने हो तो उसका ग्राम में weight divided by gram molecular weight यानी कि मोलर मास। मोल परसेंटेज अगर निकालना है तो मोल फ्रैक्शन को 100 से मल्टीप्लाई कर दीजिए। मोलैरिटी, मोलैरिटी क्या होता है? मोलैरिटी मतलब अगर आप 1 लीटर सॉल्यूशन लेते हैं यानी कि 1000 एम एल सॉल्यूशन लेते हैं, उसमें जितना भी मोल सॉल्यूट के होते हैं उसे ही बोलते हैं मोलैरिटी। अगर 1000 एम एल में 2 मोल सॉल्यूट के हैं तो हम बोलेंगे मोलैरिटी है 2। इसका फॉर्मूला होता है moles of solute upon volume of solution in litre. अच्छा, अगर आप लेट से वॉल्यूम को लीटर में ना लेकर के एमएल में लेते हैं तो फॉर्मूला थोड़ा सा मॉडिफाई होगा, तब आपका फॉर्मूला बन जाएगा molarity M equals to moles upon volume into 1000 provided by provided आपने वॉल्यूम को किसमें लिया हो, एमएल में लिया हो, तो फॉर्मूला थोड़ा सा मॉडिफाई हो जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
मोलैरिटी का और फॉर्मूला, जैसे मान लीजिए आप डाइल्यूशन कर रहे हैं तो डाइल्यूशन करते समय फॉर्मूला लगता है M1 V1, या M1 पहले की मोलैरिटी है, V1 पहले का वॉल्यूम है, और M2 आपका है फाइनल मोलैरिटी और V2 है आपका फाइनल वॉल्यूम। फाइनल वॉल्यूम में आपका वॉल्यूम इनिशियल और जितना आपने पानी मिलाया है वो दोनों काउंट होंगे। फिर है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन का ये कॉन्सेप्ट हम लोग थोड़ा सा इसको बाद में देखते हैं। ये आपका न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन के लिए यूज होता है, M one V one upon N one equal to M two V two upon N two. यहाँ पे एन वन और एन टू आपके एसिड और बेस के एन फैक्टर्स हैं। मिक्स सॉल्यूशन, अगर आप कोई सॉल्यूशन मिक्स करते हैं, मान लीजिए आपने एक एच टू एस ओ फोर के सॉल्यूशन को किसी दूसरे टाइप के एच टू एस ओ फोर के सॉल्यूशन में मिक्स किया है, तो नेट फाइनल मोलैरिटी निकालने के लिए फॉर्मूला यूज होता है M one V one plus M two V two plus M three V three dash dash, जहां तक करना चाहें जितने सॉल्यूशन मिक्स किए divided by final volume. Final volume क्या होगा, पहले वाले का वॉल्यूम प्लस दूसरे वाले का वॉल्यूम प्लस तीसरे वाले का वॉल्यूम एंड सो ऑन। तो ये आपका नीचे फाइनल वॉल्यूम लिखा हुआ है। चलिए बढ़ते हैं आगे। फिर आपका कुछ और फॉर्मूले भी, जैसे अगर आपको मोलैरिटी दी जाइए, मोलैरिटी से मोल्स ऑफ सॉल्यूट निकालने तो molarity into volume in litre कर दीजिए तो मोल्स ऑफ सॉल्यूट मिल जाएंगे। ये देखिए, ठीक। अच्छा, मिली मोल्स अगर निकालने तो मिली मोल्स में बस ये वॉल्यूम को एमएल में कर दीजिएगा, यानी molarity into volume of solution in ML. अब आते हैं मोलैरिटी का। मोलैरिटी जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वॉल्यूम, इतना तो हमको समझ में आ रहा होगा। अच्छा, molarity is changes with temperature, ये चेंज टेम्परेचर के साथ चेंज हो जाती है। क्यों? क्योंकि जैसे मान लीजिए आपने गर्म किया किसी सॉल्यूशन को, आपने किसी सॉल्यूशन को ठंडा कर दिया, तो इससे क्या होता है, वॉल्यूम श्रिंक या फिर आपका एक्सपैंड कर सकता है, डिपेंडिंग अपॉन आप किस चीज को गर्म या ठंडा कर रहे हैं, तो आपका वॉल्यूम चेंज हो सकता है कुल मिलाकर के। तो अगर वॉल्यूम चेंज होगा तो मोलैरिटी भी चेंज हो जाएगी। चलिए बढ़ते हैं आगे। ये कुछ टर्म्स यूज हैं, जैसे डेसी मोलर। डेसी मोलर का मतलब होता है point one molar, centimolar, milli molar, deca molar. ये सारे टर्म्स आप याद रखिएगा क्योंकि ये एग्जाम में कभी-कभी डायरेक्ट क्वेश्चन इन्हीं के बेसिस पे आ जाता है। अब नॉर्मेलिटी क्या होता है? नॉर्मेलिटी में बस मोलैरिटी नॉर्मेलिटी में एक डिफरेंस है। नॉर्मेलिटी में हम लोग वो मोलैरिटी में हम लोग मोल्स ऑफ सॉल्यूट लेते हैं पर लीटर में या इक्विवेलेंट्स ऑफ सॉल्यूट लेते हैं पर लीटर में, पर नॉर्मेलिटी हमारी एनसीईआरटी में लिखी नहीं है, तो मुझे नहीं लगता है कि आपका ये NEET में आएगा, jee main में फिर भी आ सकता है। तो नॉर्मेलिटी का फॉर्मूला होता है आपका equivalent of solute upon volume. अब देखिए ये जो लिखा है ना, weight of solute in gram divided by gram equivalent weight, ये, ये इसको हम लोग कहते हैं इक्विवेलेंट। अगर आप इक्विवेलेंट कॉन्सेप्ट को थोड़ा पढ़ना चाहते हैं, जानना चाहते हैं जल्दी से कि होता क्या है ये, तो मैं आपको बोलता हूं कि आप रेफर करिए हमारे one shot of some basic concept of chemistry, उसमें हमने इक्विवेलेंट कॉन्सेप्ट अच्छे से डिस्कस किया हुआ है। चलिए बढ़ते हैं आगे।
मोलालिटी, मोलालिटी को स्मॉल एम से दिखाया जाता है। मोलालिटी का मतलब होता है कि किसी भी सोल्यूट का वो अमाउंट या मोल्स, वो मोल्स जो कि प्रेजेंट हो 1000 ग्राम सॉल्वेंट में। देखिए 1000 ग्राम सॉल्वेंट लिया जाता है, यानी 1 केजी सॉल्वेंट लेते हैं, तो मोलालिटी का फॉर्मूला होगा moles of solute upon mass of solvent in KG. Of course अगर आप यहाँ ग्राम में लेते हैं, अगर आप इसको यहाँ पे ग्राम में लेते हैं तो इंटू क्या कर देंगे भैया, 1000 कर देंगे, ठीक है। जैसे मोलारिटी के लिए था वॉल्यूम लीटर में लोगे तो फॉर्मूला होगा moles upon volume, volume ML में लोगे तो इंटू 1000 कर देना, सेम चीज यहाँ पे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। अब देखिए molality is independent of temperature. अरे इंडिपेंडेंट तो होगी ना, फॉर्मूला देखो क्या है, कह रहा है मोल्स अपॉन मास, तो किसी का मास टेम्परेचर बढ़ाने या कम करने से चेंज नहीं हो जाता है। किसी भी चीज का अगर हम लोग मास की बात करें तो टेम्परेचर बढ़ाने या कम करने से चेंज नहीं होता, तो मोलालिटी आपकी कांस्टेंट रहती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए क्या है हमारा मोलालिटी का formula, moles of solute upon mass of solute KG, जो बताया था जिसमें मैंने। मोलालिटी का दूसरा फॉर्मूला हो गया weight of solute in gram divided by gram molecular amount of solute, यानी ये तो मोल्स हो गए upon weight of solvent in gram into 1000। वही जो चीज मैंने आपको बताई थी वही चीज फॉर्मूले के फॉर्म में लिखी हुई है। अब देखिए कुछ अच्छा सा सवाल है, NEET 2013 में पूछा गया, हालाँकि काफी पहले का है लेकिन फिर भी। अच्छा, इस क्वेश्चन को करने से पहले मैं आपको कुछ चीजें और बता देता हूँ। कह रहा है कि how many grams of concentrated nitric solution should be used to prepare 250 ml of 2M HNO3, the concentrated acid is 70%. तो जरा देखिए ये क्वेश्चन में हमसे मोलारिटी हमसे पूछ रहा है कि हमारे पास, पहले मैं क्वेश्चन एक्सप्लेन कर देता हूं कि क्वेश्चन कह रहा है कि हमारे पास में हमारे पास 70% HNO3 solution है, इस सॉल्यूशन का हम लोग कितना वेट लें ताकि आपका एक नया सॉल्यूशन प्रिपेयर किया जा सके जो कि होगा 250 ml 2.0 m। अभी क्या हुआ होगा, हमने मान लीजिए यहां से HNO3 solution एक स्टॉक सॉल्यूशन है, इसके अंदर से कुछ वेट लिया होगा, इस वेट में 70% HNO3 होगा, फिर तुमने बाहर से पानी मिला दिया होगा, ये करने के बाद एक सॉल्यूशन प्रिपेयर हो गया जो कि 250 ml 2m molarity का है। अब देखिए जरा समझने वाली बात यह है कि इस टाइप का क्वेश्चन है, ये भी एक तरीके से डाइल्यूशन का क्वेश्चन है, तो इसको करने के कई तरीके हैं। देखिए मैं आपको एक तरीका दिखाता हूं जो कि बहुत ही आसान है। इस टाइप के क्वेश्चन में पहले ये कोशिश क्या करिए कि हम फाइनली ये पता कर लें कि हमारे पास सोल्यूट कितना प्रेजेंट है। देखिए 250 ml है, 2 m है, तो मैं यहां से मैं मोल्स ऑफ HNO3 निकाल रहा हूं फाइनली। क्या फॉर्मूला लगेगा भैया? फॉर्मूला लगेगा molarity into volume litre. Molarity two into volume litre को 1000 से डिवाइड करके मैंने 0.25 लिख दिया, भैया 0.5 मोल आ रहा है। तो यहां से देखो वेट ऑफ HNO3 हम क्या निकालेंगे, वेट ऑफ HNO3 हो जाएगा सिंपली क्या हो जाएगा, मोल्स HNO3 के मोल्स इनटू उसका मॉलिक्यूलर मास यानी मोलर मास जो कि होता है 63। इसको मैं भी ऐसे ही रख के रह देना है। HNO3 का मोलर मास कैलकुलेट करेगा 63 आता है। ठीक, अब ये वेट ऑफ HNO3 आ गया। ये वेट ऑफ HNO3 हमें चाहिए, बट ध्यान रखना ये जो वेट HNO3 का आया है वो इस सॉल्यूशन के थ्रू आया है। तो लेट से हमने कहा हमने इसका W ग्राम ले रखा है, तो इस W का आप इस W का 70% निकाल दीजिए, क्योंकि वही तो HNO3 होगा। तो वो किसके बराबर है हमारा, वो है हमारा 0.5 इंटू सिक्सटी थ्री। तो यहाँ से देखिए W निकल के चला आएगा, 0 से 0 कैंसिल हुआ, ये देखिएगा ये 0 से डेसिमल ये कैंसिल हुआ, 7 से कैंसिल हुआ 9 टाइम्स, तो भैया ये मेरे ख्याल से आपका नाइन फाइव से फोर्टी फाइव ग्राम आ रहा है। ये लीजिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3। ठीक है, इसको डाइल्यूशन वाले फॉर्मूले से भी कर सकते थे, M one V one equals to M two V two लगा करके, लेकिन उसके लिए आपको पहले दूसरे वाले सॉल्यूशन यानी कि इस वाले सॉल्यूशन की मोलारिटी निकालनी पड़ेगी। तो मोलारिटी अगर परसेंट दिया हुआ हो तो परसेंट डब्ल्यू बाई डब्ल्यू से मोलारिटी ऐसे निकलती है, 10 into percent W by W into density divided by molar mass. इस फॉर्मूले से आप पहले मोलारिटी निकालेंगे और मोलारिटी इंटू वॉल्यूम यहां लगाइए, तो ये थोड़ा सा लेंथी प्रोसेस हो जाएगा, ये इजी। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। Which of the following, sorry, which of the following is dependent on temperature? इनमें से कौन है जो टेम्परेचर पे डिपेंडेंट है? ये आप खुद से करेंगे, मैं इसमें बिल्कुल भी डिस्कशन नहीं करने वाला हूं। अब आते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर, जो कि है सॉल्युबिलिटी। सॉल्युबिलिटी का मतलब है किसी सॉल्यूशन के यूनिट अमाउंट में या यूनिट वॉल्यूम में आप जितना भी मैक्सिमम सॉल्यूट ऐड कर सकते हैं वही आपकी क्या कहलाती है, वही आपकी कहलाती है सॉल्युबिलिटी। ठीक, सॉल्युबिलिटी की यूनिट हो सकती है मोल पर लीटर, ग्राम पर लीटर, जैसे भी आप एक्सप्रेस करना चाहें। अब सॉलिड की सॉल्युबिलिटी लिक्विड में डिस्कस करें तो आपका जो सॉलिड्स होते हैं पोलर सॉल्यूट डिसॉल्व होते हैं पोलर सॉल्वेंट में, पोलर सॉल्यूट डिसॉल्व होते हैं पोलर सॉल्वेंट में, और नॉन पोलर सॉल्यूट डिसॉल्व होते हैं नॉन पोलर सॉल्वेंट में, लाइक डिसॉल्व लाइक। मतलब नमक को आप पानी में डालेंगे डिसॉल्व हो जाएगा, नमक को बेंजीन में डालेंगे डिसॉल्व नहीं होगा। वहीं नेफ्थलीन बॉल को बेंजीन में डालोगे तो डिसॉल्व हो जाएगा, लेकिन वहीं आप नेफ्थलीन बॉल को पानी में डालोगे तो डिसॉल्व नहीं होगी। टेम्परेचर का इफेक्ट, अब देखिए आपकी जो डिसोल्यूशन प्रोसेस है वो एक्सोथर्मिक भी हो सकती है, एंडोथर्मिक भी हो सकती है। मतलब हम ये कहना चाहते हैं सॉलिड सॉल्यूट प्लस आपने लिक्विड मिलाया तो इससे आपका सॉल्यूशन बन गया। हमने क्लास 11 में पढ़ा हुआ है कि ली चैटलियर प्रिंसिपल होता है। ली चैटलियर प्रिंसिपल हमसे कहता है कि अगर आपकी प्रोसेस एंडोथर्मिक है तो टेम्परेचर बढ़ाने पे वो फॉरवर्ड जाती है, और अगर एक्सोथर्मिक है तो टेम्परेचर बढ़ाने पे वो बैकवर्ड आती है। तो जैसे आपका मान लीजिए आपकी कोई प्रोसेस जो है सॉल्यूट को डिसॉल्व करने की वो एंडोथर्मिक है, तो एंडोथर्मिक है तो टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो एंडोथर्मिक रिएक्शन के लिए एक रिएक्शन फॉरवर्ड शिफ्ट होती है। फॉरवर्ड मतलब टुवर्ड सॉल्यूशन शिफ्ट हो जाएगी, मतलब ये दोनों आपस में डिसॉल्व ज्यादा होंगे। वहीं अगर ये एक्सोथर्मिक हो तो एक्सोथर्मिक में रिएक्शन बैकवर्ड शिफ्ट हो जाती है, तो यानी आपका जो सॉलिड सॉलिड और लिक्विड जो डिसॉल्व हुए भी थे वो भी अब आपके अलग हो जाएंगे।
तो इस चीज को ध्यान रखेंगे। जनरली क्या होता है, ज्यादातर जो सॉल्यूट होते हैं वो जब डिसॉल्व होते हैं, सॉलिड सॉल्यूट की मैं बात कर रहा हूं, तो वो एंडोथर्मिक प्रोसेस अपनाते हैं। तो एंडोथर्मिक प्रोसेस का मतलब ये हुआ कि अगर आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो रिएक्शन फॉरवर्ड में ही जाएगी, इसलिए मोस्ट ऑफ द सॉल्यूट की, सॉलिड सॉल्यूट की सॉल्युबिलिटी बढ़ जाती है जब हम लोग क्या करते हैं, टेम्परेचर बढ़ाते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। प्रेशर का इफेक्ट, प्रेशर का इफेक्ट सॉलिड, सॉलिड और के ऊपर प्रेशर का कोई इफेक्ट नहीं होता, क्योंकि सॉलिड और लिक्विड दोनों ही इनकम्प्रेसिबल हैं। अगर आप उसमें वो डालते भी हैं, क्या बोलते हैं, प्रेशर डाल लगाते भी हैं, तो भी आपका कोई भी खास इफेक्ट पड़ने वाला नहीं है। चलिए बढ़ते हैं आगे। फिर solubility of gas in liquid. तो जो गैस है वो भी आपके डिसॉल्व हो सकती है वाटर या लिक्विड में, और इस टाइप की इक्वेशन बनती है। कैसी? Gas plus liquid, gas plus liquid reversible solution. और ध्यान रखना यहां जो डेल्टा एच होता है वो नेगेटिव होता है ऑलवेज, मतलब हमेशा आपका इसकी प्रोसेस एंडोथर्मिक ना होकर के एक्सोथर्मिक होगी, क्योंकि अगर कोई गैस डिसॉल्व हो रही है, गैस भागते रहना चाहती है, अगर वो गैस रुकी है किसी सॉल्वेंट में तो इसका मतलब उसने सॉल्वेंट के साथ में बॉन्ड बनाया होगा, और बॉन्ड जो होगा वो कैसा भी हो सकता है, आपका केमिकल या फिजिकल कोई भी बॉन्ड हो सकता है, जिससे आपका एनर्जी रिलीज हुई होगी, हीट रिलीज हुई होगी, तो इट इज ऑलवेज एक्सोथर्मिक। ठीक है, अब देखिए बहुत सारी गैसेस हैं जो कि आपके वाटर में हाईली सॉल्युबल होती हैं, जैसे हाइड्रोजन क्लोराइड, अमोनिया, ये सारी गैसेस जो है बहुत डिसॉल्व होती हैं। तो ऐसा कहते हैं कि आपकी गैसेस जो बहुत ही ज्यादा लिक्विफैक्ट, मतलब इजीली लिक्विफाई हो जाए, तो ईज ऑफ लिक्विफैक्शन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है आपका क्या, सॉल्युबिलिटी गैस की। और ईज ऑफ लिक्विफैक्शन किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, अट्रैक्टिव फोर्सेस के। तो जो, जो आपके मॉलिक्यूल्स में अट्रैक्शन अगर ज्यादा हुआ तो उनको लिक्विफाई करना हमारे लिए आसान हो जाएगा, क्योंकि वो पास पास रहेंगे, वो आराम से चिपक चिपक के जल्दी लिक्विफाई हो जाएंगे। ठीक है, तो अब ये अट्रैक्टिव फोर्सेस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं, तो कई सारी चीजें यहाँ काउंट होती हैं। एक तो आपका मास काउंट होता है, मास काउंट होने के साथ साथ आपका, आपके अंदर अगर कोई बॉन्डिंग है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग काउंट हो जाएगी। अगर आपके अंदर डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन है तो वो भी काउंट हो जाएगा। तो कई सारी चीजें मॉलिक्यूलर अट्रैक्शन को डील करती हैं। तो जैसे आपका HCl, HCl एक पोलर गैस है, H plus Cl minus dissolve हो जाएगी। अमोनिया में अमोनिया जाके पानी के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर लेगी, डिसॉल्व हो जाएगी। सल्फर डाइऑक्साइड पानी में जाके तो एसिड बना देती है, केमिकल रिएक्शन कर लेती है। ये सब आपकी बहुत सॉल्युबल है।
ठीक है, अब हमको एक एक करके इफेक्ट्स देखने हैं। जैसे सबसे पहले हम लोग देखें सॉल्युबिलिटी पे इफेक्ट ऑफ प्रेशर। तो जैसे gas plus liquid reversible solid solution, ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं। अब देखिए अगर हमने प्रेशर बढ़ाया तो ली चैटलियर प्रिंसिपल हमसे कहता है कि अगर आप प्रेशर बढ़ाते हैं तो रिएक्शन वहाँ शिफ्ट हो जाती है जहाँ पे गैस के मोल्स मॉलिक्यूल्स कम हो। तो आपने प्रेशर बढ़ाया तो रिएक्शन वहाँ शिफ्ट होगी जहाँ गैस के मॉलिक्यूल कम हो, जो कि फॉरवर्ड में, तो रिएक्शन फॉरवर्ड में ज्यादा शिफ्ट होगी। इस जब भी आप प्रेशर बढ़ाएँगे तो आपकी गैस ज्यादा डिसॉल्व होती है। ठीक है, तो हेनरी ने यही चीज की थी। हेनरी ने क्या बताया था? हेनरी ने बोला था कि अगर हमारे पास में कोई गैस है, उसको अगर हम पानी में, पहली चीज गैस हमने गलत बोल दिया, पार्शियली सॉल्युबल गैस है, अगर हम उसे किसी सॉल्यूशन या लिक्विड में डिसॉल्व करना चाहते हैं तो ऊपर से उसके ऊपर प्रेशर ज्यादा लगाइए। जितना ज्यादा आप ऊपर से प्रेशर लगाएँगे इस गैस के ऊपर तो उतनी ज्यादा गैस डिसॉल्व होगी किसके अंदर, ये डिसॉल्व होगी सॉल्यूशन में, यानी पानी के अंदर। थोड़ा और अच्छे से समझें, यानी अगर गैस है, लेट से कोई गैस है, मान लीजिए अगर कोई गैस है, तो यहाँ मैं आपको गैस दिखाऊं, ये देखेगा, ये एक गैस है, यहाँ पे हमने एक गैस भरी हुई है, ठीक, और यहाँ पे हमारा लिक्विड है, ये हमारा लिक्विड है, दिस इज आवर लिक्विड। अब ये लॉ हमसे कहता है कि अगर आप ऊपर से प्रेशर बढ़ाओगे तो गैस का वॉल्यूम कम हो जाएगा, तो गैस का प्रेशर खुद का बढ़ जाएगा। तो जितना ज्यादा यहाँ गैस का प्रेशर होगा उतनी ज्यादा हमारी गैस लिक्विड में फोर्स की जाएगी घुसने के लिए, तो यानी वो ज्यादा डिसॉल्व होगी। और जितना कम ऊपर आप प्रेशर कर देंगे उतनी गैस कम डिसॉल्व होगी। ये हेनरीज लॉ है। हेनरीज लॉ सीधे बोलता है कि P equals to K H X. X है गैस के अंदर, यानी गैस सॉरी लिक्विड के अंदर गैस का मोल फ्रैक्शन। X क्या है हमारा? मोल फ्रैक्शन है। किसका है? Gas in the solution. अच्छा, क्या है हमारा के एच? के एच कहलाता है हेनरीज लॉ कांस्टेंट। P क्या है? P है जिस भी गैस को डिसॉल्व कर रहे हैं उसका partial pressure above liquid surface. जैसे ये लिक्विड सरफेस हुआ तो इसके ऊपर हमारी अगर गैस है तो यहाँ प्रेशर होगा P। ये प्रेशर जितना ज्यादा होगा हम कहेंगे आपके गैस के मॉलिक्यूल उतना ही ज्यादा पानी में फोर्स किए जा रहे होंगे। इसके बहुत सारे एग्जाम्पल है, जैसे आपने कोल्ड ड्रिंक के बारे में सुना होगा कि जो कोका कोला होती है या जो थम्स अप आती है, ये सब बहुत ही टाइटली बंद की जाती हैं गैस के साथ, CO2 के साथ हाई प्रेशर पे, ताकि CO2 ज्यादा से ज्यादा डिसॉल्व हो सके। ठीक है, इसके अलावा बहुत और भी एप्लीकेशन है, जैसे आपने सुना होगा कि जो स्कूबा डाइवर्स होते हैं वो जब नीचे जाते हैं तो अपने साथ में हीलियम गैस ऑक्सीजन टैंक में भर के ले जाते हैं। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे आप नीचे जाएँगे तो क्या होता है कि नाइट्रोजन गैस जो है नाइट्रोजन गैस जो जनरली डिसॉल्व नहीं होती है बॉडी में, लेकिन अगर आप हाई प्रेशर पे जा रहे हैं यानी नीचे जा रहे हैं तो प्रेशर बढ़ जाएगा गैस का, तो क्या होगा, यही नाइट्रोजन अब ब्लड में डिसॉल्व हो जाएगी। जब आप ऊपर आएँगे तो ब्लड में डिसॉल्व हुई ऑक्सीजन नाइट्रोजन का प्रेशर अब कम हो जाएगा, तो वो डिसॉल्व होना बंद हो जाएगी, यानी वो कोशिश करेगी कि हम नस से बाहर निकल जाए, आपकी नसों को चीर के बाहर निकल सकती है, वो बबल्स क्रिएट कर सकती है, बहुत पेन होगा आपको। इस कंडीशन को बेंड पड़ना कहते हैं। इसको अवॉइड करने के लिए जो स्कूबा डाइवर्स होते हैं वो अपने साथ में हीलियम गैस को ज्यादा ले जाते हैं, हीलियम गैस के कंटेंट को ज्यादा कर देते हैं, नाइट्रोजन को कम कर देते हैं। ठीक है, इसके अलावा आपके जो पर्वतारोही होते हैं यानी जो माउंटेनियर होते हैं, जो हाई एल्टीट्यूड पे जाते हैं, वो अपने साथ ऑक्सीजन जरूर ले जाते हैं, क्योंकि अगर आपके बॉडी में ऑक्सीजन की कमी हो गई, देखिए ऊपर जाने पे क्या होगा, एयर का प्रेशर कम हो जाएगा, तो आपकी ऑक्सीजन अब ब्लड में ज्यादा डिसॉल्व ही नहीं होगी, तो आपके ब्रेन को ऑक्सीजन की सप्लाई कम होगी, तो आपके ब्रेन को अगर ऑक्सीजन की सप्लाई कम होगी तो आपको हेलुसिनेशन होंगे। इस कंडीशन को कहा जाता है एनॉक्सिया। तो इसको अवॉइड करने के लिए भी लोग ऊपर गैस सिलेंडर ले जाते हैं ताकि भैया जरूरत पड़ने पर सांस वांस ले सकें ऑक्सीजन के थ्रू। ये देखिए यहाँ पे एक फॉर्मूला बनाया गया पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस और यहाँ पे मोल फ्रैक्शन ऑफ गैस, दोनों को देखिए P equals to K H। तो यहाँ पे आपने partial pressure of gas plot किया, यहाँ पे आपने mole fraction of gas plot किया है, और इसका जो स्लोप होगा ना, ये स्लोप tan थीटा, ये आपको प्रोवाइड करेगा KH यानी कि हेनरीज लॉ कांस्टेंट। ठीक, अच्छा एक दो चीजें और समझने वाली है कि आपका जो फॉर्मूला है P equals to K H into X, इसको देखने से आप साफ बोल सकते हैं कि अगर X ज्यादा हुआ तो KH को कम होना पड़ेगा, प्रोवाइडेड P कांस्टेंट हो। तो हम कहेंगे KH inversely proportional to X, मतलब जो गैस ज्यादा सॉल्युबल है उसके लिए KH की वैल्यू कम होती है, जो गैस कम सॉल्युबल है उसके लिए KH की वैल्यू ज्यादा होती है। तो जैसे CO2 है, CO2 और O2 में CO2 ज्यादा सॉल्युबल है, CO2 का मास ज्यादा है, तो हम कहेंगे CO2 के लिए KH कम होगा, O2 के लिए KH ज्यादा होगा। H2 तो और कम सॉल्युबल है क्योंकि H2 का मास होता ही नहीं है, ना के बराबर मास है, तो H2 का जो प्रेशर होगा, सॉरी H2 का जो वो होगा, क्या बोलते हैं, KH, वो बहुत ज्यादा होगा। ठीक है, अमोनिया हाईली सॉल्युबल है, KH बहुत कम होगा। अब देखिए टेम्परेचर और सॉल्युबिलिटी में क्या रिलेशन है। आपने कहा कि भैया टेम्परेचर बढ़ाने से क्या होगा, गैस के मॉलिक्यूल की एनर्जी बढ़ जाएगी, तो वो सॉल्यूशन के अंदर रहना ही नहीं पसंद करेंगे, वो भागने की कोशिश करेंगे। तो टेम्परेचर बढ़ने से आपके गैस के मॉलिक्यूल भागने की कोशिश करते हैं, जिससे आपकी सॉल्युबिलिटी कम हो जाती है। ठीक है, तो अब देखिए इसका सबसे प्यारा एग्जाम्पल अगर आपको ध्यान हो तो ये मुझे ख्याल से आपने सुना भी होगा और कोई बड़ी बात नहीं है इसमें कि आ, हमने सुना होगा कि जैसे कोल्ड ड्रिंक है, कोल्ड ड्रिंक को आप खरीद करके लाइए, उसको अगर आप फ्रिज में नहीं रख रहे हैं और ऐसे ही रखे रखे पियेंगे तो आपको कोल्ड ड्रिंक बड़ी लाइट सी फील होगी, सादी सी फील होगी। क्यों? क्योंकि जब वो ठंडी नहीं है तो CO2 उसमें कम डिसॉल्व होगी। गरम कोल्ड, गरम जो ड्रिंक होगी उसमें आपकी CO2 कम डिसॉल्व होगी। CO2 कम डिसॉल्व होने से इशू क्या आएगा कि आपको उस पीने में थोड़ी सादी लगेगी, लगेगा जैसे चीनी का पानी पी रहे हो और कुछ नहीं।
अब आते हैं वेपर प्रेशर। वेपर प्रेशर क्या होता है? वेपर प्रेशर जानने से पहले हमें दो फिनोमेना जानने पड़ेंगे। एक है हमारा इवेपोरेशन, दूसरा है हमारा कंडेंसेशन। जब लिक्विड मॉलिक्यूल वेपर में कन्वर्ट होते हैं, इस प्रोसेस को हम लोग और किसी टेम्परेचर विदाउट एनी मतलब विदाउट हीटिंग अपने आप ही नेचुरली जो वेप लिक्विड का वेप मॉलिक्यूल वेपर में कन्वर्ट होते हैं, हम उसको बोलते हैं इवेपोरेशन। जैसे आप यहाँ पे पानी थोड़ा सा फैला दीजिए, एक आध थोड़ी देर बाद आप जाके देखेंगे पानी कम हो गया, कुछ और ज्यादा देर बाद देखेंगे पानी और कम हो गया, मतलब गायब ही हो गया। इसका उल्टा प्रोसेस होता है कंडेंसेशन। अगर आप ऊपर से समाओ इसको ढक दें तो ये जो इवेपोरेटेड मॉलिक्यूल हैं ये भाग नहीं पाएँगे, तो ये इवेपोरेटेड मॉलिक्यूल घूम फिर के वापस लिक्विड सरफेस से टकरा जाएँगे, लिक्विड सरफेस से टकरा के ठंडे हो जाएँगे और ये वापस से कन्वर्ट हो जाएँगे लिक्विड में। ठीक, तो ये आपका कहलाता है कंडेंसेशन, यानी कि लिक्विड से वेपर बनना इवेपोरेशन, वेपर से लिक्विड बनना कंडेंसेशन। अब वेपर प्रेशर क्या होता है? जैसे मानिए इस, इस बॉक्स का एग्जांपल ले लें, लेट्स से, तो यहाँ दो प्रोसेस चल रही है, एक प्रोसेस चल रही है इवेपोरेशन और एक प्रोसेस चल रही है कंडेंसेशन, दोनों चल रही हैं। यानी आपका लिक्विड जो है वो बदल रहा है वेपर में भी और वेपर जो है वो लिक्विड में भी बदल रहा है। तो एक समय आएगा स्टार्टिंग में क्या होगा कि लिक्विड से वेपर बनना फास्ट हो रहा होगा, वेपर से लिक्विड बनना स्लो हो रहा होगा। धीरे धीरे करके फॉरवर्ड रिएक्शन का रेट तो कांस्टेंट रहता है, लेकिन बैकवर्ड रिएक्शन का रेट बढ़ जाता है। यहाँ इवेपोरेशन तो देखो कांस्टेंट रहेगा क्योंकि आपका लिक्विड का सरफेस एरिया सेम है, लेकिन आपका जो वेपर है वो ज्यादा कंडेंस अब हो रहा होगा बात समय बीतने के साथ, क्योंकि भैया कंडेंसेशन के लिए वेपर होने भी तो चाहिए। स्टार्टिंग में वेपर ही नहीं होंगे, बाद में वेपर ज्यादा हो जाएँगे, तो आपका कंडेंसेशन का स्पीड बढ़ जाएगी। तो अगर कंडेंसेशन की स्पीड बढ़ जाएगी तो वो धीरे धीरे करके मैच कर जाएगी इस लिक्विड से और इक्विलिब्रियम आ जाएगा। यानी इवेपोरेशन का रेट और आपके कंडेंसेशन का रेट दोनों क्या हो जाएँगे, सेम हो जाएँगे। उस कंडीशन को कहा जाता है इक्विलिब्रियम। तो इक्विलिब्रियम पे यहाँ जो गैस यानी वेपर के मॉलिक्यूल हैं वो कांस्टेंट से हो जाते हैं। ये वेपरेशन, ये जो वेपर के मॉलिक्यूल हैं, ये जो लिक्विड के सरफेस पे फोर्स लगाएँगे, उस फोर्स को सरफेस एरिया से डिवाइड कर दीजिए तो आपको मिल जाता है वेपर प्रेशर। फिर से एक बार, what is vapour pressure? Equilibrium condition में, किस कंडीशन में? इक्विलिब्रियम कंडीशन में वेपर के मॉलिक्यूल जो लिक्विड की सरफेस पे प्रेशर लगाते हैं उसे ही बोलते हैं हम लोग वेपर प्रेशर। चलिए बढ़ते हैं आगे। कह रहे हैं if exerted pressure by the vapour over, ये देखिए पूरी डेफिनेशन वगैरह लिखी हुई है। हर लिक्विड का अपना अलग-अलग वेपर प्रेशर होता है किसी गिवन टेम्परेचर पे। जो ज्यादा वॉलेटाइल लिक्विड होते हैं वो ज्यादा वेपर बनाते हैं, उनका प्रेशर ज्यादा लगता है, और जो कम वॉलेटाइल लिक्विड होते हैं उनका वेपर कम बनते हैं, वो उनके वेपर कम प्रेशर लगाते हैं। ठीक है, फिर देखिए vapour pressure of the solution is always less than that of pure liquid. ये बड़ी खास बात बोली जा रही है। कहा जा रहा है कि अगर मान लीजिए आप सॉल्वेंट में, यानी मान लीजिए पानी है, पानी इवेपोरेट होता है और इवेपोरेट होकर कंडेंसेट भी होगा, तो पानी के मॉलिक्यूल इक्विलिब्रियम पे जो भी उसकी सरफेस पे प्रेशर लगाएँगे वही कहलाएगा आपका क्या, क्या बोलते हैं इसको, वेपर प्रेशर। अब मान लीजिए आपने इसमें नमक डाल दिया पानी में, तो नमक डालने से क्या होगा? नमक डालने से नमक क्या होगा, यूनिफॉर्मली घुल जाएगा, वो जाकर के सरफेस भी कवर कर लेगा। सरफेस कवर कर लेगा तो इवेपोरेशन आपका कम होगा। इवेपोरेशन कम होने से क्या होगा कि आपके वेपर कम बनेंगे, और वेपर अगर कम बनेंगे तो वो प्रेशर कम लगाएँगे। तो जब भी हम लोग किसी लिक्विड में कोई नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट मिलाते हैं तो हमारा वेपर प्रेशर जो होता है वो कम हो जाता है। खैर चलिए बढ़ते हैं आगे। अब आते हैं राउल्ट्स लॉ। राउल्ट्स लॉ यही बोलता है the vapour pressure of solvent in the solution of volatile liquid and non volatile solute is directly proportional to mole fraction of what, mole fraction of, of solvent in the liquid phase. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है जैसे मान लीजिए हमने कहा कि ये आपने सॉल्यूशन ले रखा है, इस सॉल्यूशन में दो चीजें हो सकती हैं। क्या क्या हो सकता है? इस सॉल्यूशन में सॉल्वेंट हो सकता है और हो सकता है थोड़ा आपने सॉल्यूट मिला दिया हो। तो जितना ज्यादा सॉल्वेंट होगा यानी जितना ज्यादा वॉलेटाइल कंपोनेंट होगा, वेपर प्रेशर उतना ही ज्यादा मिलेगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। अब आते हैं राउल्ट्स लॉ पे। राउल्ट्स लॉ की जो मैं, अच्छा सॉरी, राउल्ट्स लॉ तो हमने डिस्कस कर ही लिया था। फॉर्मूला है P equals to P naught into mole fraction of solvent. P naught क्या है यहाँ पे? P not है आपके प्योर लिक्विड का वेपर प्रेशर। P क्या है यहाँ पे? सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर। तो सॉल्यूशन का vapour pressure equals to solvent का मोल फ्रैक्शन इनटू ओरिजिनल यानी प्योर सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर। यहां देखिए ग्राफ बनाया गया है, यहाँ पे P plot किया गया, यहाँ पे mole fraction of solvent plot किया गया, तो straight line passing through origin जा रहा है। अच्छा, अब लिक्विड लिक्विड सॉल्यूशन का जरा हम लोग वेपर प्रेशर की बात कर लें। जैसे मान लीजिए आपने कहा कि हमारे पास में ये एक सॉल्यूशन है जिसमें दो टाइप के लिक्विड है, दो टाइप के लिक्विड है, एक मान लीजिए लिक्विड ए और लिक्विड बी है, दोनों ही लिक्विड है। तो यहाँ वेपर बनेंगे, किसके वेपर बनेंगे? ए के भी वेपर बनेंगे, बी के भी वेपर बनेंगे। तो राउल्ट्स लॉ से अगर हम लोग बात करें तो सॉरी, अगर मान लीजिए ए का वेपर प्रेशर P1 है, बी का वेपर प्रेशर P2 है, तो टोटल वेपर प्रेशर कितना हो जाएगा? P1 plus P2। अब देखिए इसको हम लोग कैलकुलेट कैसे करते हैं, ये P1 plus P2 हमने बोल तो दिया, ये कैलकुलेट किया जाता है on the basis of Raoult's law. Raoult's law के मुताबिक अगर आप पहले लिक्विड का वेपर प्रेशर निकालोगे तो उसको हम लिख सकते हैं P1 naught into X one naught, X one, X one क्या है? मोल फ्रैक्शन है उसका, लिक्विड का। आप दूसरे लिक्विड के लिए अगर हम लोग वेपर प्रेशर निकालें तो P two naught into X two होगा। फाइनल वेपर प्रेशर क्या हो जाएगा? P one naught X one plus P two naught X two. अब आप चाहो तो X one plus X two को हम लोग वन लिख सकते हैं, मोल फ्रैक्शन का सम वन होता है, तो यहाँ से आप एक्स वन की जगह लिख सकते हो वन माइनस एक्स टू, तो आपका ये फॉर्मूला निकल करके चला आता है P one naught plus X two into P two naught minus P one naught. ये फॉर्मूला निकल के चला आता है किसका? टोटल वेपर प्रेशर का। अच्छा, P one naught P two naught क्या है? ये क्या है? ये आपके प्योर लिक्विड ए और लिक्विड बी का वेपर प्रेशर है। अब देखिए अगर Y1 और Y2 हमारे मोल फ्रैक्शन है गैस फॉर्म में, तो यार डाल्टन्स लॉ हमने पढ़ा हुआ है। डाल्टन्स लॉ ये कहता है कि किसी भी गैस का जो प्रेशर होगा या किसी भी वेपर का प्रेशर होगा वो उसके गैस फॉर्म में mole fraction into total pressure के बराबर होगा, यानी P1 equals to Y1 into P total. ये डाल्टन्स लॉ पार्शियल प्रेशर है। तो Y1 क्या है यहाँ पे? What is Y1? Y1 and Y2 are mole fraction of component in vapour phase. ये जो वेपर ऊपर बने थे ना, उसमें Y मोल फ्रैक्शन है हमारे किसके? 1 और 2 लिक्विड के। तो ये हमारा फॉर्मूला हो जाता है। यहाँ से Y1 निकाल सकते हो आप, Y2 निकाल सकते हो। Y1 क्या हो जाएगा? P1, P1 वही राउल्ट्स लॉ से मन करे तो राउल्ट्स लॉ से निकाल लो, अपॉन क्या? P total. देखिए ये ग्राफ टाइप से आ गया, इन्होंने ग्राफ बनाया हुआ है। यहाँ पे देखिए क्या प्लॉट किया, इस डायरेक्शन में आपने P प्लॉट किया मतलब वेपर प्रेशर, और यहाँ आपने मोल फ्रैक्शन प्लॉट किया x2। तो भैया हमारी इक्वेशन क्या थी? P total equals to P1 naught plus x2 into P2 minus P1। तो ये देखिए ग्राफ इस तरीके से लग रहा है, इसको y एक्सिस पे प्लॉट किया, y equals to C plus C plus आपका हो जाएगा, ये इसको हमने x एक्सिस पे प्लॉट किया तो C plus x into m। तो देखिए आपका इस टाइप का ग्राफ हो गया। ग्राफ ऐसा भी आ सकता है, यहां पे स्लोप नेगेटिव दिखाया गया है, यहां पे ये माना गया है इस ग्राफ में, इस ग्राफ में ये माना गया है कि आपका P2 minus P1 जो है वो लेस देन जीरो है, तभी आपका ऐसा स्लोप आया। मान लीजिए अगर P2 minus P1 greater than zero होता तो यही सेम ग्राफ आपका ऐसा आता with positive slope, same graph ऐसा आ जाता। ठीक है, तो आपको एग्जाम में दोनों टाइप के ग्राफ मिल सकते हैं भैया, इसलिए ध्यान रखेंगे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। Raoult's law as a special case of Henry's law. तो राउल्ट्स लॉ और हेनरी लॉ लगभग सेम ही है। देखिए राउल्ट्स लॉ स्पेशल केस माना जाता है हेनरी लॉ का, क्यों? क्योंकि हेनरी लॉ का फॉर्मूला क्या था? P equals to K H X, ठीक, और राउल्ट्स लॉ का फॉर्मूला क्या था? P equals to P naught into mole fraction यानी एक्स। देखिए सेम ही तो है फॉर्मूला, बस राउल्ट्स लॉ में होता है पी वन नॉट यानी पी नॉट और यहां होता है के एच, बिल्कुल सेम है। ठीक है, देखिए यहां पे अगला एक क्वेश्चन टाइप का है, कह रहा है toluene in the vapor phase is in equilibrium with solution of benzene and toluene having mole fraction of 0.5। अच्छा ठीक है, कह रहा है देखिए टोलुइन जो है in the vapor phase is in equilibrium with solution of benzene and toluene having mole fraction of toluene 0.5। जो आपके टोलुइन का मोल फ्रैक्शन है वो 0.5 है। बेंजीन का वेपर प्रेशर 119 टॉर है, प्योर बेंजीन का, यानी पी नॉट बेंजीन ये आपका 119 टॉर है, टॉर हमने नहीं लिखा। और टोलुइन का ये कितना है? ये आपका 37 टॉ। तो मोल फ्रैक्शन ऑफ टोलुइन पूछ रहा है इन वेपर फेज क्या होगा। चलिए अभी कल डालते हैं इसको। तो देखिए सबसे पहले तो हम लोग टोटल प्रेशर निकालेंगे। टोटल प्रेशर कैसे निकालेंगे? P naught benzene into mole fraction benzene plus P naught toluene into mole fraction toluene. P naught benzene कितना है? 119 into mole fraction of benzene कितना है? 0.5 प्लस ये कितना है भैया? टोलुइन का वेपर प्रेशर है आपका 37 प्योर का इंटू ये भी 0.5 हो जाएगा, क्योंकि अगर एक का मोल फ्रैक्शन 0.5 है तो दूसरे का भी यही होगा। चलिए ये हो गया हमारा, इसको सॉल्व कर लेंगे, आ जाएगा पीटी। अब उसने क्या बोला है? उसने बोला है मोल फ्रैक्शन ऑफ किसका बताना है हमें? टोलुइन का बताना है इन किसमें? वेपर फेज में। तो मोल फ्रैक्शन ऑफ टोलुइन हमें बताना है, कैसे बताएँगे? Pressure of toluene divided by total pressure. लीजिए हो गया। प्रेशर ऑफ टोलुइन आप यहाँ से लिख सकते हैं, ये रहा टोलुइन का प्रेशर, उसका mole fraction into P naught divided by P total. ये देखिए अभी जस्ट आपने निकाला है, तो वैल्यू पुट करिएगा, आंसर निकालिएगा, मेरे ख्याल से आप मैच करा ले जाएँगे। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर 2, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर 2। आप देखिएगा कि मैच कर रहा है या नहीं। चलिए बढ़ते हैं आगे। फिर कह रहा which one of the following is not correct the mathematical equation for Dalton's law partial pressure, कौन सी करेक्ट नहीं है? तो पहला कह रहा है P equals to N one R T by V plus N two R T by V. ये तो देखिए सही है, PV equals to R T से अगर देखें, अगर हम लोग PV equals to R T से देखें तो P equals to क्या होता है? N R T by V. तो पहले के लिए एन वन, दूसरे के लिए एन टू, तीसरे के लिए एन थ्री, तीन गैसेस अलग अलग हैं, आर टी बाई we सब में सेम होगा। तो ये तो सही लग रहा है, पहला वाला सही है कि टोटल प्रेशर इक्वल्स टू सारे प्रेशर्स का इंडिविजुअल सम। दूसरा वाला क्या कह रहा है? P I equals to X I into P. X I क्या है? पी आई आपका partial pressure of ith gas, ठीक है, यानी partial pressure of gas P I, mole fraction है एक्स आई, मोल फ्रैक्शन हो गया इनटू टोटल प्रेशर होगा पी आई। हाँ तो ठीक, ये भी सही लग रहा है। फिर कह रहा है P I equal to X I into P I naught, नहीं ये डॉल्टन, ये Raoult's law, this is not Dalton's law, ये राउल्ट्स लॉ है, तो यही गलत है आपका थर्ड वाला, और यही आंसर है, हमको गलत मार्क करना था। We get the correct option for the value of vapor pressure of the solution at 45 degrees Celsius with benzene to octane in molecular ratio 3 ratio 2 is इतने mm of Hg। ठीक है, मोल रेशियो कह रहा है, देखिए मोल रेशियो कह रहा है कि बेंजीन का, अ, benzene to octane in mole ratio, benzene to octane मतलब हम लोग ऐसा मान सकते हैं कि बेंजीन के मोल है 3, एक्स करना चाहो एक्स कर दो, और ऑक्टेन के मोल से क्या टू एक्स, यानी कि 2 भी कर सकते हो आप, 2 और 3 भी लेकर के कर सकते हो।
तो हमारा ये मोल रेशियो हो गया। तो अब देखिए मोल फ्रैक्शन ऑफ बेंजीन क्या हो जाएगा, मोल फ्रैक्शन ऑफ बेंजीन हो जाएगा three x upon total mole से, टोटल मोल तो फाइव एक्स है, यानी थ्री बाय फाइव, और मोल फ्रैक्शन ऑफ टॉल वो क्या बोलते हैं ऑक्टेन, ये हो जाएगा टू बाई फाइव। इसी तरह कर लेना, फॉर्मूला लगाना है बस भैया, पी टी इक्वल्स टू क्या, P naught benzene into mole fraction of benzene plus P naught oxygen into P naught, sorry mole fraction of oxygen मैंने बोल दिया गलती से, ऑक्टेन है, तो P naught octane into mole fraction of octane. जरा वैल्यू पुट करते हैं, देखते हैं आंसर आ रहा है नहीं। बेंजीन के लिए कितना है three by five, P naught दिया होगा मेरे ख्याल से, देखिए टू एट्टी दिया हुआ है, प्लस ये हो गया टू बाई फाइव इंटू इसका पी नॉट भी दिया ही होगा, देखिए फोर ट्वेंटी दिया हुआ है। वैल्यू पुट करते हैं, आंसर निकालने की कोशिश करते हैं भैया। पाँच से जा रहा है फाइव टाइम्स और तीन बचेगा छः, छप्पन बार, पाँच से कैसे का एट एटी फोर बार, फिफ्टी सिक्स थ्री जा थ्री सिक्स जा एटीन, कैरी आएगा वन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन और एक ये sixteen, one sixty eight plus, oh my god one sixty eight, दोनों बराबर आ रहा है, तो ये तो आ रहा है आठ आठ सोलह का छः, यहाँ से लेके छः सात और छः तेरह का तीन, एक तीन, ये आ रहा है आपका three thirty six M M of H G, कहीं मैच कर रहा है? यस, इजी क्वेश्चन है। खैर चलिए बढ़ते हैं आगे। फिर ये भी NEET का ही सवाल है, which of the following statement about the composition of vapour for an ideal solution one ratio one molar mixture of benzene and toluene is correct. Assume the temperature is constant and, uh, अच्छा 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 ओके, देखिए ये थ्योरेटिकल सवाल है, कह रहा है कि हमारे पास में एक आइडियल सॉल्यूशन है वन रेशियो वन का, किसका? बेंजीन और टोलुइन का, दोनों के पी नॉट दिए हुए हैं, बेंजीन का 12.8 और टोलुइन का 3.85। जिसका पी नॉट ज्यादा है यानी उसका वेपर प्रेशर ज्यादा है, इसका मतलब वो ज्यादा वॉलेटाइल है। तो कह रहा है तो vapour will contain liquid amount of benzene toluene, नहीं, देखो स्टार्टिंग में तुमने दोनों का सेम अमाउंट लिया हुआ है, अब वेपर उसके ज्यादा बनेंगे जो ज्यादा वॉलेटाइल है। ज्यादा वॉलेटाइल कौन है? बेंजीन, तो बेंजीन के वेपर ज्यादा बनेंगे, तो फाइनल जो वेपर आपको मिलने वाले हैं उसमें ज्यादा परसेंटेज पता है किसका होने वाला है? बेंजीन का। तो कहीं लिखा होगा vapour will contain higher percentage of benzene, यही सही जवाब है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। चलिए जो नेक्स्ट चीज हमको देखनी है वो है आइडियल सॉल्यूशन। अब आइडियल सॉल्यूशन क्या होता है? आइडियल सॉल्यूशन एक ऐसा सॉल्यूशन होता है जो राउल्ट्स लॉ को पूरा ओबे करता है हर कॉन्सेंट्रेशन पे। ठीक है, अच्छा इसमें क्या है, आपका जो सोल्यूट सोल्यूट का इंटरेक्शन होगा वो सॉल्वेंट सॉल्वेंट इंटरेक्शन और सोल्यूट सॉल्वेंट इंटरेक्शन के बराबर होगा, यानी सारे इंटरेक्शन यहाँ पे एक जैसे होते हैं। इस टाइप के सॉल्यूशन में कोई हीट बनते समय ना तो कोई हीट रिलीज होती है ना ही कोई हीट एब्जॉर्ब होती है, यानी डेल्टा एच मिक्सिंग भी जीरो होता है और वॉल्यूम में भी कोई चेंज नहीं होता, it means delta V mixing भी जीरो होता है। यानी अगर आप 10 एमएल और 10 एमएल दोनों सोल्यूट सॉल्वेंट को मिलाएँगे तो नेट जो वॉल्यूम मिलेगा वो आपको बीस एमएल मिलेगा।
ऐसा हालाँकि परफेक्टली आइडियल सॉल्यूशन तो बड़ा मुश्किल है मिलना, लेकिन फिर भी एक जैसे मॉलिक्यूल जैसे एन हेक्सेन, एन हेप्टेन ये आइडियल सॉल्यूशन बना लेते हैं। आप ब्रोमोइथेन, क्लोरोइथेन ये आइडियल सॉल्यूशन बना लेते हैं। आपका बेंजीन, टोलुइन ये भी आपके आइडियल सॉल्यूशन बना लेते हैं। नेक्स्ट आते हैं नॉन आइडियल सॉल्यूशन, जो कि राउल्ट्स लॉ के ओबे नहीं करते हैं, हम उन्हें बोलते हैं non ideal solution. Non ideal solution के लिए delta H mixing less than zero, not equal to zero का, डेल्टा वी मिक्सिंग में not, not equal to zero होगा। अब ये दो टाइप के होते हैं, एक होता है पॉजिटिव डेविएशन। पॉजिटिव डेविएशन का मतलब हुआ जो कि जैसे मान लीजिए आपने एक्सपेक्ट किया कि राउल्ट्स लॉ से प्रेशर आएगा 20, तो आपका जो एक्चुअल प्रेशर आ रहा है वो 20 से ज्यादा आ रहा है, तो आपका राउल्ट्स लॉ से ज्यादा अगर प्रेशर ऑब्जर्व हो रहा है तो हम कहेंगे आपका पॉजिटिव डेविएशन है। ये तब होता है जब सॉल्यूट सॉल्वेंट का इंटरेक्शन वीक होता है, तो इसके लिए डेल्टा एच मिक्सिंग भी ग्रेटर देन जीरो होता है, डेल्टा वी मिक्सिंग भी ग्रेटर देन जीरो होता है। इसके कुछ एग्जाम्पल हैं जैसे क्लोरोफॉर्म, सॉरी जैसे आपका ये एसीटोन और सी एस टू, एसीटोन और अल्कोहल। ऐसा देखा गया है कि पोलर में अगर आप नॉन पोलर चीज मिलाएँगे तो आपका, अ, पोलर में नॉन पोलर चीज मिलाएँगे तो आपका पॉजिटिव डेविएशन आता है, ऐसा देखा गया, क्योंकि पोलर और नॉन पोलर में इंटरेक्शन अच्छा होगा नहीं। इसी तरह अगर दो हाइड्रोजन बॉन्डिंग करने वाली चीजों को आपस में मिलाया गया है कि ये एक बंदा अलग हाइड्रोजन बॉन्डिंग करता है, अलग हाइड्रोजन बॉन्डिंग करता है, दोनों को मिला दिया, तो अभी भी इंटरेक्शन आपका जो होता है वो खराब हो जाता है, क्योंकि ये लोग इंडिविजुअली अच्छी हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर रहे होते हैं, अब आपस में मिक्स करते होते हैं हाइड्रोजन बॉन्डिंग इनकी गड़बड़ा जाती है। ये देखिए जैसे वाटर, इथेनॉल, ठीक है। अब ये सब लोग आपके मिनिमम बॉइलिंग पॉइंट एजियोट्रॉप बनाते हैं। एजियोट्रॉप क्या होते हैं? एजियोट्रॉप जिनका बॉइलिंग पॉइंट कांस्टेंट होता है, ऐसा सॉल्यूशन को एजियोट्रॉप बोलते हैं, जिनका लिक्विड और वेपर फॉर्म में कॉम्पोजिशन भी सेम होता है, ठीक है। मिनिमम बॉइलिंग पॉइंट इसलिए बना रहे हैं क्योंकि ये पॉजिटिव डेविएशन दिखा रहे हैं, ये वेपर ज्यादा बनाते हैं तो बॉइल करना आसान होता है। इसका एग्जाम्पल हो जाएगा 95% इथेनॉल आपका क्या है, पॉजिटिव डेविएशन दिखाता है राउल्ट्स लॉ से। अब जरा नेगेटिव सॉल्यूशन डेविएशन वालों की बात कर लेते हैं। नेगेटिव डेविएशन कौन दिखाता है? नेगेटिव डेविएशन के वालों के लिए डेल्टा एच मिक्सिंग भी less than zero, delta V mixing भी लेस देन जीरो। ये वो लोग दिखाते हैं जिनमें सोल्यूट और सॉल्वेंट का इंटरेक्शन स्ट्रांग होता है, ये वेपर बनाने की टेंडेंसी कम रखते हैं। जैसे आपका ये क्लोरोफॉर्म और एसीटोन, ये दोनों आपस में हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर लेते हैं, इनको मिलाओ आपस में, हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर लेंगे। पानी और एचसीएल, पानी और एचसीएल को मिलाओ तो एचसीएल एच प्लस देगा, पानी उसे एक्सेप्ट कर लेगा, तो अच्छी बॉन्डिंग हो गई। तो लोग ऐसा याद रखते हैं कि एक जनरल एग्जाम्पल है कि पानी में अगर आप एसिड मिला रहे हो तो नेगेटिव डेविएशन आएगा, ठीक है। अब इस ये सब आपके मैक्सिमम बॉइलिंग पॉइंट एजियोट्रॉप बनाते हैं, क्योंकि इनका वेपर कम बन रहे हैं तो बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होगा, therefore maximum boiling point azeotrope. इसका एग्जांपल है 68% एच एन ओ थ्री का जो सोल्यूशन होता है वो आपका वो, अ, नेगेटिव, वो sorry, uh, maximum boiling point azeotrope का बढ़िया एग्जाम्पल है।
ये देखिए इनके ग्राफ है, ये देखिए ये जो ग्राफ बना हुआ है, अगर हम लोग ध्यान से देखें तो ये जो ग्राफ बना हुआ है ये आइडियल का बना हुआ है। अब ये जो ग्राफ है ये आपका पॉजिटिव डेविएशन दिखा रहा है, मतलब राउल्ट्स लॉ के ऊपर चल रहा है। ये देखिए आइडियल का ग्राफ बना हुआ है और इसके नीचे से आपका गया है किसका, सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर, यानी कि नेगेटिव डेविएशन का। चलिए बढ़ते हैं आगे। राउल्ट्स लॉ की कुछ लिमिटेशन है, ये डाइल्यूट सॉल्यूशन के लिए एप्लीकेबल है, नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट के लिए एप्लीकेबल है, तभी तो आपको डेविएशन मिल जाते हैं अगर वॉलेटाइल सॉल्यूट होता है तो। देखिए इसके अलावा आपका ये डिसोसिएशन, आयनाइजेशन, ये सब कुछ नहीं होना चाहिए सॉल्यूट का। सॉल्यूट सॉल्वेंट में कोई केमिकल रिएक्शन नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलिए एक दो क्वेश्चन कर लेते हैं। ये थ्योरेटिकल बेस्ड क्वेश्चन है, इनमें से कौन है जो मैक्सिमम बॉइलिंग पॉइंट एजियोट्रॉप बना रहा है, खुद से करेंगे इसको। Mixture which shows positive deviation from Raoult's law, positive deviation कौन दिखा रहा है राउल्ट्स लॉ से, ये भी आप खुद से करेंगे। पॉजिटिव डेविएशन मैंने बताया था जो पोलर नॉन पोलर या जो एक, एक आ, दो हाइड्रोजन बॉन्डिंग करने वाली चीज होती है उनको मिला दें। तो इसमें देखिए आपका जो करेक्ट आंसर है वो है इथेनॉल और एसीटोन। मैं सोचा था पहले आपको होमवर्क दे दूँ, लेकिन मैंने कहा छोड़ो मैं ही कर देता हूँ। इथेनॉल और एसीटोन का एग्जाम्पल इसको समझ भी सकते हैं। इथेनॉल में अपनी खुद की हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, तुमने उसमें एसीटोन मिला दिया तो एसीटोन बीच बीच में घुस जाएगा, तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग हमारी इथेनॉल की क्या हो जाएगी, वीक हो जाएगी। और अगर इसकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग वीक हो गई तो भाई अब होगा क्या, अब हाइड्रोजन बॉन्डिंग वीक हो जाने से आपका इंटरेक्शन जो है किसके बीच, इथेनॉल और एसीटोन के बीच, ये कमजोर है। तो जब सॉल्यूट सॉल्वेंट में इंटरेक्शन वीक होता है तो ही पॉजिटिव डेविएशन आता है। कह रहा है इनमें से कौन सा इनकरेक्ट है आइडियल सॉल्यूशन के लिए। अच्छा एक चीज हम लोग ध्यान रखेंगे, for ideal for any solution, मतलब चाहे आइडियल हो चाहे नॉन आइडियल सॉल्यूशन हो, इसके लिए delta G mixing less than zero होता है और delta S mixing greater than zero होता है। मतलब Gibbs free energy change negative और एंट्रोपी में चेंज पॉजिटिव होता है। ये हम लोग हमेशा याद रखेंगे किसी भी टाइप का सॉल्यूशन हो। खैर इसमें आपका जो इनकरेक्ट है वो देखिए साफ चमक रहा है आपका delta G mixing equals to zero. भाई आपका सॉल्यूशन का बनना स्पॉन्टेनियस है, अगर आप दो सॉल्यूट और सॉल्वेंट को अगर आप साथ में रख दें तो वो अपने आप डिसॉल्व हो जाएँगे, चाहे आज नहीं तो कल। तो आप खुद से नहीं डिसॉल्व कर रहे हो, वो अपने आप हो जाते हैं डिसॉल्व, लोड लेने की जरूरत नहीं है, इसलिए डेल्टा जी की वैल्यू नेगेटिव मिलती है। चलिए बढ़ते हैं आगे। Which of the following is not zero, not equal to zero for an ideal solution. आप खुद से करेंगे इसको, अभी जस्ट बताया, थ्योरेटिकल क्वेश्चन है। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी, ये इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी मतलब ऐसी प्रॉपर्टी जो कि सिर्फ नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल पे डिपेंड करे, इस बात पे कोई डिपेंडेंसी ना जाए कि वो सॉल्यूट पार्टिकल कैसा है, मतलब चार्ज्ड है, न्यूट्रल है, बड़ा है, छोटा है, या आपका पोलर है, नॉन पोलर है, उससे कोई मतलब नहीं, बस उसके नंबर पे डिपेंड करती है वो प्रॉपर्टी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी कहलाती है। चार होती हैं, relative lowering of vapour pressure जिसे आरएलवीपी बोलते हैं, एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट जिसे डेल्टा टीबी से दिखाते हैं, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट जिसको डेल्टा टीएफ से दिखाते हैं, और ऑस्मोटिक प्रेशर जिसको फाई से दिखाते हैं। अब ज्यादा आगे बढ़ने से पहले हम लोग पहले समझेंगे एबनॉर्मल मोलर मास यानी कि वैंट हॉफ फैक्टर।
वैंट हॉफ फैक्टर जो है वो बेसिकली जो वैंट हॉफ फैक्टर का जो फॉर्मूला ये फंडा है वो ये है, ये हमको हेल्प करता है to find effective number of या इफेक्टिव मोल्स ऑफ सॉल्यूट। देखो जैसे आई का जो सबसे बेसिक फॉर्मूला है वो ये है, total number of moles after dissociation oblique association, total number of particle before dissociation oblique association. इसका क्या मतलब है? ये colligative property number of particle पे डिपेंड करती है। मान लो जैसे हमने एक NaCl का पार्टिकल लिया, उसको हमने पानी में डाल दिया, तो हम सोचेंगे कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी आएगी एक NaCl की वजह से, पर वो तो जाकर के दो हो जाएगा, Na plus और Cl minus, तो वास्तव में कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी दो की वजह से आ रही होगी, हम सोच रहे होंगे एक की वजह से आएगी, तो हमारे आंसर्स डिफर करेंगे एक्चुअल एक्सपेरिमेंट से। ठीक, तो इसलिए जानना जरूरी है कि हमारे पास एक्चुअल नंबर ऑफ पार्टिकल कितने हैं। तो यहाँ से अगर आपसे कोई बोले total number of moles particle after dissociation oblique association क्या होगा, I into I into initial आपके पार्टिकल हो जाएँगे। ठीक है, इसके दो और फॉर्मूले हैं, normal molecular mass upon normal molecular mass और observe colligative property upon calculated colligative property. ठीक है, ये दो तीन फॉर्मूले टोटल है आई के जो यूज होते हैं। चलिए अब वैंट हॉफ फैक्टर को अगर हम मिला लें तो देखिए हमारे फॉर्मूले थोड़े से बदल जाते हैं। ये हम लोग ये, ये फॉर्मूले कहाँ से हैं हम आगे जानेंगे। सब ये फॉर्मूले जो हैं इनमें हम लोग आई का टर्म इंक्लूड कर देते हैं, ये हम लोग आगे जानेंगे बाकी बेस फॉर्मूले क्या हैं। अभी कह रहा है van't Hoff factor for a dilute aqueous solution of strong electrolyte barium hydroxide. रुकिए एक सेकंड, एक फॉर्मूला मुझे और बताना था, I guess वो फॉर्मूला मेरे से मिस हुआ है। जो आई का एक फॉर्मूला होता है वो मैं आपको बता देता हूं। वैंट हॉफ फैक्टर आई, कुछ टेक्निकल इश्यू आ रहा है भैया बोर्ड में, हाँ जी, तो आई जो होता है वो होता है one plus N minus one alpha. What is N here? N है आपका number of solute particles given by one particle. मान लीजिए जैसे हमने एक कोई पार्टिकल लिया, उसको पानी में डाला, उसे टूट के हमें तीन पार्टिकल दे दिए, तो हम कहेंगे आपका एन की वैल्यू थ्री है यहाँ पे। अल्फा क्या है? डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, कि कितना परसेंट डिसोसिएट या एसोसिएट हुआ है हमारा। चलिए जैसे कह रहा है बेरियम हाइड्रोक्साइड है, उसके लिए आपका वैंट हॉफ फैक्टर क्या होगा? तो बेरियम हाइड्रोक्साइड तो B A H whole twice होता है, तो ये टूट के क्या देगा? B A two plus plus two O H minus. तो एन की वैल्यू क्या है? थ्री, तो आई कितना हो जाएगा? वन प्लस थ्री माइनस वन। और देखिए उसे कहा स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है तो हंड्रेड परसेंट आयनाइज होगा, तो अल्फा की वैल्यू वन कर दीजिएगा, तो वन प्लस टू यानी कितना? थ्री।
आपके लिए आई की वैल्यू क्या आ जाएगी? थ्री। तो मार्क कर दीजिएगा। बताइए इजी सा क्वेश्चन बताइए, NEET में पूछा गया। NEET में इस चैप्टर से बहुत इजी क्वेश्चन आते हैं, jee main में थोड़ा अच्छे क्वेश्चन आते हैं, आगे देखेंगे। अब आते हैं पहली कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी की ओर, जो कि है relative lowering of vapour pressure. अब रिलेटिव लोअरिंग हमने पहले ही बात की थी, जब आप किसी सोल्यूट को किसी वोलेटाइल सॉल्वेंट में डालते हैं तो उसका वेपर प्रेशर कम हो जाता है, तो वो परसेंटेज कमी या जितना फ्रैक्शन वाइज कमी आई है उसी को कहते हैं relative lowering of vapour pressure. इसका फॉर्मूला होता है आपका ओरिजिनल यानी कि पी नॉट माइनस सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर यानी P S divided by P naught, और वो निकल के आता है मोल फ्रैक्शन ऑफ सोल्यूट। ठीक, अब मोल फ्रैक्शन ऑफ सोल्यूट को आप क्या लिख सकते हो, एन टू अपॉन यानी सोल्यूट के moles divided by total moles. अब अगर डाइल्यूट सॉल्यूशन ले रखा है तो डाइल्यूट सॉल्यूशन के लिए सोल्यूट के मोल्स बहुत कम होंगे, तो N one plus N two को आप नियर बाय एन टू लिख सकते हो। यहाँ हमने एन टू को इग्नोर मार दिया, N one plus N two को हम एन वन लिख सकते हैं, यहाँ हमने एन टू को देखिए इग्नोर कर दिया, यहाँ N two plus N one है, यहाँ सिर्फ एन वन लिखा है, तो इसी को कहते हैं आर एल वी पी। ये देखिए, और ये जो हमने बताया आपको ये फॉर्मूला ये यहीं से आया है, देखिए आई, आई लगा दिया इन्होंने आगे, क्यों? क्योंकि सोल्यूट के मोल्स तो आपके इफेक्टिव लिखे जाएँगे, तो आई से मल्टीप्लाई कर दिएगा जहां जहां सोल्यूट के मोल्स दिखे। अब एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट, ये क्या होता है? जब आप किसी बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, बॉइलिंग पॉइंट का मतलब होता है कि आपका जब आप, अ, किसी लिक्विड को गर्म करते हैं तो उसका वेपर प्रेशर बढ़ता है, वो बढ़ते बढ़ते जब एक्सटर्नल प्रेशर के बराबर हो जाता है तो हम उसे बोलते हैं उस टेम्परेचर को बॉइलिंग पॉइंट। जरा ग्राफ में अगर हम ध्यान से समझें तो ग्राफ में देखिए क्या दिखाया गया है, ये आपका एक्सटर्नल प्रेशर है वन एटीएम, तो ये देखिए, ये, ये देखिए धीरे धीरे वेपर प्रेशर बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, सॉरी ये वेपर प्रेशर देखिए धीरे धीरे बढ़ रहा है, बढ़ रहा है। इस पॉइंट पे आकर के, इस पॉइंट पे, जस्ट अ सेकेंड, मुझे टच नहीं करना यानी, हाँ, इस पॉइंट पे आकर के आपका जो वेपर प्रेशर है वो देखिए किसके इक्वल हो गया, एक्सटर्नल प्रेशर यानी वन एटीएम के, तो यही आपका कहलाता है बॉइलिंग पॉइंट। ठीक, अब ये, अ, एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट का मतलब है कि जब आप किसी सोल्यूट को किसी सॉल्वेंट में मिलाते हैं तो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाता है। ये देखिए सॉल्वेंट के लिए यही चीज आगे जाके टच कर रही है, बॉइलिंग पॉइंट बढ़ गया, तो ये जो गैप है, this gap is called elevation of boiling point. इसका फॉर्मूला होता है m इंटू, कहीं पे लिखा होगा देखिए, m into के बी। के बी कहता है, कहलाता है मोलल एलिवेशन कांस्टेंट, या फिर यही कहलाता है इबुलियोस्कोपिक कांस्टेंट। चलिए बढ़ते हैं आगे। अच्छा, जब आप वेंट हॉफ फैक्टर इंक्लूड कर लेंगे तो यहाँ बस आगे आई लगा दीजिएगा, delta T B equals to I into K B into M. What is M? M है मोलालिटी। वहीं फ्रीजिंग पॉइंट की अगर बात करें तो जैसे जैसे जब आप किसी लिक्विड में कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट मिलाते हैं तो फ्रीजिंग पॉइंट कम हो जाता है। फ्रीजिंग पॉइंट कम होने से जो कमी आ रही है डेल्टा, डेल्टा टी एफ, इसी डेल्टा टी एफ को कहते हैं change, oh, sorry, elevate, depression of freezing point. इसका फॉर्मूला होता है के एफ इंटू एम, पर अगर आप आई इंक्लूड कर देंगे तो ये हो जाएगा I into K F into M. ठीक, ये देखिए सारे फॉर्मूले आपको पीछे एक एक करके देखते जा रहे होंगे। यहाँ देखिए I into K B into M, I into K F into M. यहाँ के एफ क्या है? के एफ कहलाता है molal depression constant. Molal depression constant का मतलब हुआ आपका दूसरा नाम है इसका क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। ठीक है, हाँ, अब देखिए ये कुछ सॉल्वेंट के के एफ और के बी की वैल्यू दी गई है। तो देखिए आपको यहाँ पे दिखेगा कि के एफ जो है, ये के एफ लिखा हुआ है, के एफ देखिए सी सी एल फोर का कितना हाई है। खैर, तो के एफ और इसमें भी एक रिलेशन होता है बॉइलिंग पॉइंट में भी, या मैं भी अभी फॉर्मूला बताऊंगा, पर ये याद रखिएगा K F is solvent dependent property, K F K B solvent पे डिपेंड करते हैं, सॉल्यूट पे कोई डिपेंडेंसी नहीं है। तो सॉल्वेंट पर्टिकुलरली जो भी होगा उसके लिए के एफ और के बी की वैल्यू अलग होगी, ये साफ इस टेबल में दिख रहा है हमें, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे, कुछ पॉइंट याद रखना है। जैसे देखिए 35% solution of ethylene glycol is, ये एंटी फ्रीज की तरह यूज होता है। भाई इथाइलिन ग्लाइकॉल सॉल्यूट है, आपने पानी में मिला दिया तो ये आपका फ्रीजिंग पॉइंट क्या कर देता है, कम कर देता है। तो इसको याद रखिएगा, इथाइलिन ग्लाइकॉल का इस्तेमाल एंटी फ्रीज के रूप में होता है। केबी का फॉर्मूला होता है R into T B square, T B square मतलब बॉइलिंग पॉइंट का स्क्वायर केल्विन में, divide by heat of vaporisation into molar mass of solvent divided by 1000। इसी तरह के एफ में बस यहाँ टीबी की जगह टीएफ कर देना और डेल्टा एच वेपराइजेशन की जगह, ये थोड़ा गड़बड़ हो गया, ये फ्यूजन होना चाहिए था, ये वेपराइजेशन नहीं, यहाँ पे ये फ्यूजन होना चाहिए था, into molar mass divided by 1000। इस फॉर्मूले में न्यूमेरिकल तो डायरेक्ट नहीं आता लेकिन फिर भी हमें आना चाहिए। तो यार देखो ये टीबी पे डिपेंड कर रहा है। अब तुम क्या कहते हैं, लेट से अगर हमने कहा कि हमने कुछ amount of solute, let से 10 पार्टिकल ऑफ सॉल्यूट हमने पानी में एक बार लिए, एक बार हमने अल्कोहल में लिए, तो क्या बॉइलिंग पॉइंट में जो इंक्रीमेंट आएगा वो सेम आएगा? क्या डेल्टा टी एफ सेम आएगा? Sorry, delta T F delta T B same आएंगे? हम कहेंगे कतई नहीं, क्योंकि डेल्टा टी एफ और डेल्टा टी बी आपके के एफ के बी पे डिपेंड करते हैं। इथेनॉल लें और पानी लें या लेट से आप कोई भी सॉल्वेंट ले लें, उसके लिए के बी और के एफ की वैल्यू डिफरेंट होंगी, तो आपके डेल्टा टी एफ और डेल्टा टी बी की वैल्यू भी हमें डिफरेंट मिलेंगी। चलिए बढ़ते हैं आगे। फिर ऑस्मोसिस। ऑस्मोसिस क्या होता है? आपके पास अगर एक खास टाइप की मेम्ब्रेन हो जिसको हम लोग कहते हैं सेमी परमेबल मेम्ब्रेन, उस सेमी परमेबल मेम्ब्रेन में एक तरफ आप कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन लीजिए, एक तरफ डाइल्यूट सॉल्यूशन लीजिए, तो आप पाएंगे कि जो आपके सॉल्वेंट हैं उसका फ्लो दोनों साइड हो रहा है, लेकिन ज्यादा हो रहा है डाइल्यूट सॉल्यूशन से कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन की ओर। तो ऐसी प्रोसेस जिसमें नेट इनफ्लो आपका सॉल्वेंट का हो from dilute to concentrated solution, ऐसे प्रोसेस को बोलते हैं ऑस्मोसिस, प्रोवाइडेड बीच में क्या लगी हुई हो, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन। अब सेमी परमेबल मेम्ब्रेन क्या होता है? ये एक ऐसी मेम्ब्रेन है जो कि सिर्फ सॉल्यूट पार्टिकल, सॉल्वेंट पार्टिकल को पास होने देती है, सॉल्यूट पार्टिकल को रोक देती है क्योंकि उनका साइज रिलेटिवली बड़ा होता है। जैसे animal membrane, parchment paper, cellophane, इसके अलावा कॉपर फेरोसाइनाइड, एनिमल ब्लैडर, बहुत टाइप के आपके सॉल्व होते हैं, क्या बोलते हैं, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन होते हैं। आपने सुना होगा कि एक जो होते हैं एग सेल होती हैं, उनकी वॉल भी जो होती है वो सेमी परमेबल होती है। जो पा-, जो पौधे होते हैं, पेड़ पौधे जो जमीन से पानी को एब्जॉर्ब करते हैं, वो भी आपका सेमी परमेबल मेम्ब्रेन के थ्रू ही करते हैं। आगे बढ़ते हैं।
अब देखिए लेट्स से हमने यहाँ पे एक, एक ऐसा सीन लिया हुआ है, यहाँ पे हमने शुगर सॉल्यूशन लिया है और यहाँ हमने सॉल्वेंट लिया है, यानी यहाँ पे सिर्फ पानी है, यहाँ पे उसका सॉल्यूशन है। तो यहाँ पे आपका डाइल्यूट सॉल्यूशन है एक तरीके से, कॉन्सेंट्रेटेड हुआ, तो आपका यहाँ से, और ये बीच में एसपीएम लगी हुई है, बीच में क्या लगी है, एसपीएम। तो होगा क्या, होगा ये कि आपके जो सॉल्वेंट के पार्टिकल हैं वो ऐसे फ्लो करने लग जाएँगे इधर की ओर, ये देखिए फ्लो होते हुए भी दिख रहे हैं, ठीक है। अब देखना जरा ध्यान से समझना, अगर ये फ्लो क्यों हो रहा था, पहले इस बेसिक में जाए कि भाई प्योर सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर, अगर हम लोग वेपर प्रेशर की बात करें तो वो ज्यादा होगा, और यहाँ सॉल्यूशन के वेपर प्रेशर की बात करें तो वो कम होगा। तो फ्लो कहाँ से कहाँ होता है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर। अब अगर तुमने यहाँ पे बाहर से हाई कुछ प्रेशर एक्सटर्नल अप्लाई कर दिया तो इस एक्सटर्नल प्रेशर अप्लाई करने से तुम्हारा ये जो फ्लो है ये रुक जाएगा, और अगर ये फ्लो रुक जाए तो ये जो बाहर से जो तुमने प्रेशर अप्लाई किया है इसको कहते हैं ऑस्मोटिक प्रेशर। मतलब osmotic pressure is the pressure which can stop osmosis. ये कहां अप्लाई किया जाता है, कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन की साइड। और अगर जोश में आकर के तुमने ज्यादा प्रेशर अप्लाई कर दिया, अगर जितना जरूरत थी उससे ज्यादा प्रेशर अप्लाई कर दिया, तो सॉल्वेंट का फ्लो फिर ऐसे होने लग जाएगा, इसे कहते हैं रिवर्स ऑस्मोसिस, ठीक है। ऑस्मोटिक प्रेशर का फॉर्मूला होता है पाई इक्वल्स टू सीआरटी। देखो लिखा भी है, osmotic pressure is useful in determining molar mass of substance. Molar mass कैसे निकालते हैं भाई, तुमने पाई इक्वल्स टू फॉर्मूला क्या लिख दिया, सीआरटी। सी है यहाँ मोलैरिटी, मोलैरिटी होता है मोल्स अपॉन वॉल्यूम, मोल्स होता है weight of solute upon molar mass. तो ये इस अगर पाई पता है तो मोलर मास निकाला जा सकता है, ठीक है। फिर देखिए ये प्रोटीन इन सबके में निकालने में बहुत अच्छा है ऑस्मोटिक प्रेशर का मेथड, इन बायोमोलिक्यूल के लिए तो खासकर अच्छा है। इसके दो रीजन है, क्यों, पहला ये रूम टेम्परेचर पे हो जाता है, फिर दूसरा रीजन कि आपने अगर बहुत डाइल्यूट सॉल्यूशन भी है तो भी ऑस्मोटिक प्रेशर की ठीक ठाक एक सिग्निफिकेंट बड़ी वैल्यू आती है, तो वो ऑब्जर्व करना हमारे लिए आसान रहता है, ठीक है। अच्छा, अ, एक और खास बात यहाँ पे होती है कि यहाँ पे मोलैरिटी का यूज किया गया है जो कि काफी कॉमन है, जो कि जनरली लोग यूज करते हैं। फिर देखिए लिखा हुआ है कि आपके hypertonic, hypotonic solution, iso osmotic या आइसोटोनिक सॉल्यूशन की बातें हुई हैं। आइसोटोनिक सॉल्यूशन का मतलब क्या हुआ कि ऐसे सॉल्यूशन जिनके ऑस्मोटिक प्रेशर सेम हो तो हम उन्हें कहते हैं आइसोटोनिक सॉल्यूशन। आइसोटोनिक सॉल्यूशन के लिए जो आपकी कॉन्सेंट्रेशन इफेक्टिव यहां होती है वही सेम दूसरी जगह होती है। जैसे देखिए आपको बोला जा रहा है 0.9% वेट बाय वॉल्यूम NaCl, मतलब नॉर्मल सलाइन सॉल्यूशन आइसोटोनिक होता है हमारी ब्लड सेल्स के साथ। देखिए लिखा हुआ है ब्लड जो है आइसोटोनिक होता है इनके साथ। अब अगर मान लीजिए हमारे कोई ऐसा सॉल्यूशन है जिसका वेप, अ, ऑस्मोटिक प्रेशर ज्यादा है, हम उसे कहते हैं हाइपरटोनिक, और जिसका ऑस्मोटिक प्रेशर कम है उसे बोलते हैं हाइपोटोनिक सॉल्यूशन, ठीक है।
रिवर्स ऑस्मोसिस जैसे कि मैंने बताया था कि अगर आप प्रेशर थोड़ा ज्यादा अप्लाई कर दो भैया, सॉल्ट की साइड में प्रेशर ज्यादा अप्लाई कर दो, तो ये आपका जो फ्रेश वाटर है वो सॉल्ट की तरफ से प्योर सॉल्वेंट फ्लो करने लग जाता है फ्रेश वाटर की ओर। इसे रिवर्स ऑस्मोसिस कहते हैं। बहुत सारी कंट्रीज में, खासकर अरेबिक कंट्रीज में, ये बहुत ही बड़ा सोर्स है फ्रेश वाटर लाने का समुद्र के पानी से। हम लोग के घरों में भी जो आरओ यूज होता है उसका यही मतलब होता है रिवर्स ऑस्मोसिस। ठीक है, आइसोटोनिक सॉल्यूशन क्या है ये आप खुद से बताएँगे, आइसोटोनिक सॉल्यूशन क्या होते हैं। इसके बाद में कुछ एक क्वेश्चन है जो हमको देखना है, jee main 23 का क्वेश्चन है, काफी लंबा क्वेश्चन है, पाँच स्टेटमेंट है, पाँचों को पढ़ना है। कह रहा था elevation in boiling point temperature, elevation in boiling point temperature water will be the same for 0.1 M NaCl and 0.1 M urea. देखिए आप कोई भी फॉर्मूला अगर देखें तो उसमें एक टर्म आया था, जैसे हम लोग अगर डेल्टा टीएफ की बात करें तो फॉर्मूला था I into M into K F, ठीक। अगर आप डेल्टा टीबी की बात करें तो I into M into K B. अगर आप ऑस्मोसिस प्रेशर की बात करें तो I into C into R T. ये आई इंक्लूजन किया है वेंट हॉफ फैक्टर का। तो अगर आप बोलते हो कि आई इंटू सी ज्यादा है या आई इंटू एम ज्यादा है, तो इसका सीधा सा मतलब होता है कि ये डेल्टा टी एफ आपका ज्यादा होगा, आपका डेल्टा टी बी भी ज्यादा होगा और आपका पाई भी ज्यादा होगा। डेल्टा इसका ज्यादा होने का मतलब समझो, सॉल्यूट ज्यादा है, सॉल्यूट ज्यादा होने से आपका वेपर प्रेशर कम हो जाएगा, वेपर प्रेशर कम होने से जो आर एल वी पी है वो भी ज्यादा रहेगा, रिलेटिव लोअरिंग ज्यादा होगी अगर वेपर प्रेशर कम हो जाए। तो यार देखो डेल्टा टी एफ के ज्यादा होने से फ्रीजिंग पॉइंट कम हो जाता है, डेल्टा टी भी ज्यादा हो जाने से बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाता है। ये कुछ चीजें हम याद रखेंगे। कह रहा है elevation of boiling point temperature of water will be same for 0.1 M NaCl। नहीं, ये गलत है। क्यों? क्योंकि NaCl के लिए अगर हम लोग आई देखेंगे तो यहाँ आई होगा 2, ये ब्रेक करता है दो टुकड़ों में। लेकिन अगर यूरिया के लिए आई की बात करेंगे तो यूरिया के लिए आई इक्वल्स टू होगा 1। तो अगर इसका आई इंटू सी निकालोगे तो ये 0.1 इंटू टू आएगा, और इसका आई इंटू सी निकालोगे तो ये 0.1 इंटू वन आएगा, तो ये 0.1 आ रहा है और ये 0.2 आ रहा है। तो elevation and boiling point same कैसे हो जाएँगे जब डेल्टा आई इंटू सी की वैल्यू डिफरेंट है? तो आई इंटू सी डिफरेंट आ रहा है, तो इसके लिए आपका वो बॉइलिंग पॉइंट में डिफरेंशन कुछ कम होगा, सॉरी बॉइलिंग पॉइंट में डिफरेंट में जो इंक्रीमेंट है वो कुछ और होगा, इसके लिए कुछ और होगा। दूसरा azeotropic mixture boil without change in their composition, yes ये सही है, कॉम्पोजिशन नहीं चेंज होता, चाहे वेपर फेज ले लें चाहे लिक्विड फेज ले लें। Osmosis always takes place from hypertonic to hypotonic, ये थोड़ा सा गड़बड़ है। हाइपरटोनिक का मतलब हुआ हाइपरटोनिक का मतलब हुआ जिसका ऑस्मोटिक प्रेशर कम है। हाँ आ, तो नहीं सॉरी, हाइपरटोनिक का मतलब हुआ जिसका ऑस्मोटिक प्रेशर ज्यादा है। तो अगर ऑस्मोटिक प्रेशर ज्यादा हुआ तो इसकी मतलब है मोलैरिटी आपकी ज्यादा है। और हाइपोटोनिक का मतलब हुआ जिसका ऑस्मोटिक प्रेशर कम है। ऑस्मोटिक प्रेशर कम करने से क्या होगा कि आपकी मोलैरिटी ज्यादा, सॉरी ऑस्मोटिक प्रेशर कम करने का मतलब मोलैरिटी कम है। तो हाइपरटोनिक वाला आपका कॉन्सेंट्रेटेड हुआ और हाइपोटोनिक वाला आपका डाइल्यूट हुआ। तो ऑस्मोसिस तो डाइल्यूट से कॉन्सेंट्रेटेड क्यों होती है, कॉन्सेंट्रेटेड से डाइल्यूट के लिए थोड़ी ना। तो आपका ये जो तीसरा तीसरा वाला ये गलत होगा, ए ऑलरेडी गलत हो चुका है, बी सही था। फिर the density of 32% H2SO4 solution having molarity point is approximately 1.26 gram per ml। ये डी वाले के लिए हमें एक फॉर्मूला इस्तेमाल करना पड़ेगा। फॉर्मूला होता है मोलैरिटी का, molarity equals to 10 into percent W by W into density upon molar mass. तो यार मोलैरिटी कितनी है हमारी, मोलैरिटी हमारी दी हुई है 4.09, 10 into percent W by W है 32, डेंसिटी दी है 1.26 होल डिवाइडेड बाय मोलर मास होता है 98। इसको सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। ये देखिए 14 डेसिमल अगर हम हटा दें तो नीचे दो जीरो बढ़ रहे हैं, दो जीरो दो जीरो यहाँ से कैंसिल हो जाने वाले हैं। तो यार ये 14 से कैंसिल हो रहा है, 14 सेवन जा 98, 14 से करेंगे 14 नाइन जा, ठीक है। और क्या बचेगा ये, और कुछ कैंसिल हो रहा है? नहीं यार, और तो कुछ कैंसिल होते हुए नहीं दिख रहा है यार। इसको ऐसा करते हैं, 409 लिखा हुआ है, इसको 410। अब देखिए ये वैल्यू हमको तो वेरीफाई करना है ना, ये वैल्यू अगर फोर, 4.09 के इक्वल आ जाए, इसकी मैंने थोड़ी गड़बड़ कर दी, ये कैंसिल नहीं करना चाहिए था, इसको डेसिमल को यहीं लिखे रहने देना चाहिए था और यहाँ ये डबल जीरो भी लिखा रहने देना चाहिए था। तो अगर मान लीजिए अगर ये वैल्यू 4.09 के इक्वल आ जाए तो इसका मतलब L H S equal to R H S हो गया, तो इसका मतलब ये हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा। पर ये मुझे लग नहीं रहा है, पता है क्यों? देखो 32 टेन जा करूंगा तो वो होगा 320, 320 इंटू टेन भी कर दूं, 3 इंटू ये अप्रोक्सीमेटली 10 है मान लो, तो ये आपका 3200 यानी ये लगभग ये 2900 के आसपास जाएगा। जरा कर ही लेते हैं, नाइन टू जा एटीन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन और twenty eight, zero divided by seven hundred, ठीक है ना। ये जीरो से जीरो गया, नहीं ये 4.09 तो नहीं आएगा। देखिए कैसे, जब हम डिवाइड करेंगे तो 7 से कर दें अगर इसको, तो 7 से डिवाइड करते हैं इसको जरा, कितना आएगा सेवन फोर जा और सेवन वन जा, और ये आ जाएगा आपका 41, यानी 4.1 समथिंग आ रहा है, 4.09 तो नहीं आ रहा है।
हाँ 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 हाँ, थोड़ा सा गड़बड़ है, थोड़ा सा डिफरेंस आ रहा है। चलिए देखते हैं इस पर, ये डी वाला हम लोग अभी इसको थोड़ा सा संभाल के रखते हैं। 4.1, अच्छा अप्रोक्सीमेटली वर्ड यूज हुआ है, तो अप्रोक्सीमेटली तो हाँ ये 4.1, 4.09 लगभग सेम है, हाँ ये सही है, ये करेक्ट है, अप्रोक्सीमेटली वर्ड यूज है। मेरा 4.1 आ रहा है, इनका 4.09 आ रहा है, तो अपना सही है। फिर है negatively charge sol is obtained when Ki solution added to silver nitrate solution. अच्छा सॉल वाला जो सीन है वो ये है कि जैसे हम लोग ने मान लीजिए Ki है, Ki में हमने क्या ऐड कर दिया, अ, AgNO3 add कर दिया, ठीक है, तो क्या होगा, नेगेटिवली चार्ज सोल मिलेगा, ऐसा वो बोल रहा है। Ki को ऐड किया है सिल्वर नाइट्रेट में, तो जिसमें ऐड करते हैं वो एक्सेस में होता है, तो इससे हमारा बनेगा AgI। AgI क्या करता है, कॉमन आयन एक्सेप्ट करने की टेंडेंसी रखता है, तो AgI में जो ज्यादा बच रहा है यानी Ag plus बच रहा है, ये एब्जॉर्ब हो जाएगा, तो ये पॉजिटिवली चार्ज सॉल्व बनेगा। नहीं ये गलत है, नेगेटिवली नहीं पॉजिटिवली बनेगा। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, B and D are correct होना चाहिए। तो यस ये हमारा हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन, ठीक है, B and D are correct. D वाले में थोड़ा मुझे लफड़ा ये हो गया था, 4.1 आ गया था तो ये 4.09 बोल रहे हैं, तो ठीक है, दोनों अप्रोक्सीमेटली दोनों साइड सेम है। खैर बढ़ते हैं आगे। मैंने L H S equal to R H S कर दिया, वो डेंसिटी वाला फॉर्म, मोलारिटी का फॉर्मूला लगा करके डेंसिटी निकाल के देख सकते थे, ये मेरे दिमागी में नहीं आया। वेपर प्रेशर वर्सेस टेम्परेचर का कर्व दिया हुआ है, the boiling point of the solvent is, तो सॉल्वेंट का बॉइलिंग पॉइंट ये तो ग्राफ सीधा सीधा है, ये वाला पॉइंट टेम्परेचर है, इस पे आपका सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर इक्वल हो गया किसके, एक्सटर्नल प्रेशर के, तो यही टेम्परेचर आपका बॉइलिंग पॉइंट होगा। 82, 82 है ये लिखा हुआ है, तो 82 डिग्री सेल्सियस आपका बॉइलिंग पॉइंट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे, ये तो सिंपल सा था, इसमें तो कोई लोड नहीं था। फिर a solution containing 2 gram of non electrolyte solute in 20 gram of water boils at 353.52, the molecular mass of the solute is in, अच्छा ठीक है, देखिए 2 ग्राम सोल्यूट लिया है, 20 ग्राम में डिसॉल्व किया, बॉइल कर रहा है 373.52, ठीक है, तो यानी कि अगर हम लोग बोलें तो डेल्टा टीबी क्या होगा, डेल्टा टीबी होगा पानी जो सॉल्यूशन का टीबी है माइनस जो ओरिजिनल टीबी था, तो ये सॉल्यूशन का टीबी कितना है 373.52। अच्छा पानी का बॉइलिंग पॉइंट होता है 373 आ रहा है 0.52, ये डेल्टा टीबी आ गया। इसको हम क्या लिख सकते हैं, आई, आई तो 1 होगा क्योंकि नॉन वॉलेटाइल बोल वो आपका कुछ सोल्यूट के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं दी है, तो आई को तो 1 ले लिया, केबी की वैल्यू 0.52 दी है, इनटू मोलालिटी, मोलालिटी होती है मोल्स ऑफ सोल्यूट, मोल्स कैसे निकालेंगे, 2 upon molar mass divided by solvent का वेट which is 20 into 1000, 0.52 से 0.52 कैंसिल हो गया, वन इक्वल, ये टू से देखिए टेन बार ये कैंसिल हो गया, ये कैंसिल हो गया, ये वन इक्वल्स टू आ रहा है हंड्रेड अपॉन एम। सर यहाँ से एम कितना आ जाने वाला है, हंड्रेड। ये लीजिए हो गया खत्म, मोलर मास निकल आया। चलिए बढ़ते हैं आगे। ये था आपका सोचिए jee main 23 का क्वेश्चन है, फिर ये jee main का ही क्वेश्चन आ गया। 20% of acetic acid is dissociated when its 5 gram is added to 500 ml of water. The depression and freezing point of such water is this. तो ये बताइए क्या होगा, चलिए देखते हैं। अब आई निकाला जाए, एसिटिक एसिड मतलब C S three C double O H, ये किसमें ब्रेक होता है, ये ब्रेक होता है C S three C double O minus plus H plus. तो इसके लिए आई क्या होगा, आई होगा one plus N minus one alpha. तो I equals to one plus N कितना है, दो टुकड़ों में टूट रहा है, two minus one alpha, alpha acetic acid का ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट का मतलब हुआ कि अल्फा की वैल्यू है जीरो पॉइंट टू, ये वैल्यू पुट करी तो ये आ जाएगा वन पॉइंट टू, आई की वैल्यू हमने वन पॉइंट टू निकाल ली। तो delta T F equals to I means one point two into K F, K F यानी one point eight six into molality, molality कितनी भैया, पांच ग्राम को पचास एम एल में डालें तो मोलालिटी हो जाएगी five upon sixty, acetic acid का मॉलिक्यूलर मास सिक्सटी होता है, whole divide by five hundred into thousand. इसको भैया सॉल्व करना है, मेहनत करते हैं, चलो थोड़ी, ये कैंसिल हुआ दो बार, नहीं हो रहा है ये, ये देखो फाइव इंटू वन पॉइंट टू, ये दोनों मिलकर के बन जाएंगे सिक्स, सिक्स से कैंसिल हो गए टेन बार, ठीक है, ये कितना आ जाएगा three point seven to, to से मल्टीप्लाई किया डिवाइडेड बाय टेन, zero point three seven two. तो इसे क्या लिख सकते हैं, three seventy two into ten to power minus three. क्यों? क्योंकि हमसे इस फॉर्मेट में निकलवा रहा है, तो हमारा ये थ्री सेवेंटी टू आंसर हो जाएगा। ये मार्क कर दीजिएगा। ये इंटीजर टाइप क्वेश्चन है, देख लो कितने पास पास ऑप्शन दिए हुए हैं। jee main में इंटीजर टाइप आता है, ऐसे ऑप्शन नहीं मिलते हैं। अच्छा यार, अब इसको तुम ये खुद से भरना, ठीक है, ये आप इसको खुद से करिए और मैच the column में बताइए jee main में बताओ सीधे क्या मतलब, क्या मजाक चल रहा है क्वेश्चन के नाम पे। ट्वेंटी थ्री में इतना आसान क्वेश्चन आया। हाँ ये क्वेश्चन ठीक लग रहा है। सी वाटर में twenty nine point two five percent magnesium NaCl है, नाइनटीन परसेंट MgCl2 है। कह रहा है by weight of solution the normal boiling point of the sea water is. अच्छा अब देखो हमारा फॉर्मूला क्या था, I into K B into M, ये था हमारा डेल्टा टीबी। अब देखो सोल्यूट चाहे NaCl हो चाहे MgCl2, उससे फर्क नहीं पड़ता। अब ये twenty nine point two five percent बोला, तो ऐसा करते हैं ना, सौ ग्राम वाटर ले लेते हैं, ठीक है, इसमें twenty nine point two five gram NaCl हो जाएगा और आपका 19 ग्राम MgCl2 हो जाएगा। ठीक, अच्छा 100% आयोनाइजेशन मानना है तो NaCl के लिए I कितना हो जाएगा? I हो जाएगा 1 प्लस 2 माइनस 1 इंटू 1 यानी कि 2। इसी तरह जरा इसका आई निकालना कितना आ रहा है, पॉज करके खुद से निकालना, इसका आई आएगा 3, क्योंकि MgCl2 तीन टुकड़ों में टूटेगा, Mg2 plus plus two Cl minus. तो जब 100% आयनाइजेशन होता है ना, तो आप जितने टुकड़ों में टूटते हो वही आपका आई हो जाता है। ठीक है, चलिए करते हैं। अब देखिए, करने के लिए थोड़ा मैं लेंदी लगेगा आपको, लेकिन ये तरीका है आसान। आई देखना, नेट आई कैसे निकालेंगे, नेट आई कैसे निकालेंगे, आई नहीं नेट निकाल रहा हूं, आई इंटू एम निकालूँगा नेट, देखना कैसे निकालूँगा। आई इंटू एम के लिए पहले सोल्यूट के मोल्स लिखूँगा, देखना आई तो इंटू एम के लिए सोल्यूट के मोल्स, तो सोल्यूट हमारा देखो 29.25 ग्राम NaCl है, तो 29.25 अपॉन 58.5 इसका मोलर मास होता है, इंटू 2 कर दिया। समझ में आया 2 क्यों किया? क्योंकि दो टुकड़ों में टूटेगा। प्लस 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 आपका 19 अपॉन मोलर मास, MgCl2 का मोलर मास 95 है, 24 प्लस 35.5 इंटू 2 इंटू ये तीन टुकड़ों में टूटने वाला है, 2 इंटू 3 इंटू आई, आई चल रहा है साथ में, ये हो गया सोल्यूट के मोल्स अपॉन पानी का वेट कितना होगा। अब देखो यार, पानी का वेट होगा 100 माइनस 19 प्लस 29.25, ये कितना आ गया आपका 100 माइनस 29 प्लस 19 कितना हुआ 48.25, यार आपका 51.75 ग्राम। तो यहां लिख दिया मैंने 51.75 इंटू 1000, ये मैंने सिर्फ मोलालिटी लिखा है इंक्लूडिंग आई, और इसमें हमें निकालना क्या था, केबी, केबी दिया हुआ है 0.52, इसको सॉल्व करना है, आंसर निकालना है, तो कुछ तो आसानी से सॉल्व हो जाएगा। 19 से 5 टाइम्स, ये डेसिमल हटेगा, ये भी आपका 1 बाय टू टाइम, ये देखो ये तो कैंसिल ही हो गया, तो ये 1 plus three by five divide by fifty one point seven five into thousand into zero point five two, ये तुम यार सॉल्व करना। आंसर की में इसका आंसर 116 दिया हुआ है, देखें क्या तुम इसको, अ, 116 डिग्री सेल्सियस दिया, यानी इसका डेल्टा टीबी आएगा, ये, ये क्या आएगा डेल्टा टीबी। फिर इसके बाद में जो भी आ रहा है डेल्टा टीबी, तो जो फाइनल टीबी आएगा वो 100 प्लस डेल्टा टीबी कर देना। तो क्या ये 16 आ रहा है क्या, इसको सॉल्व करना खुद से, तुम्हारे ऊपर छोड़ रहा हूं। चलिए बढ़ते हैं आगे। अच्छा सवाल था ये, दो अलग-अलग टाइप के सॉल्यूशन हो गए थे। फिर कह रहे थे number of pair of solution having the same value of osmotic pressure from the following. Same value किसकी होगी भाई, जिसका I into M same हो जाएगा उसकी ऑस्मोटिक प्रेशर सेम हो जाएगा। जैसे यहाँ देखो मोलारिटी एम है, C two H five O H टूटता नहीं है तो इसका I one ही होगा, तो इसके लिए I इंटू एम क्या हो जाएगा, I इंटू एम हो जाएगा वन इंटू जीरो पॉइंट फाइव यानी जीरो पॉइंट फाइव। यहाँ क्या हो जाएगा के बी आर, KBr, KBr के लिए आई कितना होगा? दो टुकड़ों में टूटेगा, K प्लस और Br माइनस। तो K प्लस और Br माइनस में टूट रहा है तो इसके लिए आई कितना होगा? इसके लिए आई होगा आपका टू। तो two into point two five कर दिया तो ये पॉइंट फाइव हो जाएगा। एक मिनट, हम्म, कुछ इशू आ रहा है भैया टेक्निकल। कई बार होता है ऐसे बोर्ड में अचानक चलते चलते कई बार लगता है क्या हो गया है। खैर चलिए, अच्छा ऐसे ही करते हैं हम लोग, ओरली करने की कोशिश करते हैं जब तक हमारा देखते हैं सिस्टम थोड़ा सा प्रॉब्लम कर रहा है। तो आई इसका लिए वन होगा, C two H five O H कुछ आयंस में नहीं टूटता, के बी आर दो में टूटेगा, तो two into point two five यानी कि पॉइंट फाइव, तो इन दोनों के लिए आई इंटू एम सेम हो गया। तो पहले वाले केस में हम बोलेंगे कि आई इंटू एम चूंकि सेम हो चुका है इसलिए इसका ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होगा, सेम होगा। तो एक तो ये सही है। फिर इसके लिए देखो ये कितने टुकड़ों में टूटेगा, चार, और ये देखो एक बड़ा सा टुकड़ा मिलेगा पांच। पता है इसके लिए आई कितना होगा, पांच। तो इसका एम है जीरो पॉइंट वन, तो आई इंटू एम करो तो कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव। यहां देखो कितना है, ये कितने टुकड़ों में टूटेगा, F E S O four, N H four whole twice S O four, तो दो टुकड़े यहां से मिलेंगे, दो और एक तीन टुकड़े यहां से, इसका भी आई फाइव है, तो यार ये भी तुम्हारा क्या होगा, आइसोटोनिक हो जाएगा, सॉरी आपका सेम ऑस्मोटिक प्रेशर होगा। थर्ड वाले में देखो पॉइंट जीरो फाइव इंटू इसका आई फाइव होगा, तो five into point zero five कितना हुआ, जीरो पॉइंट टू फाइव, और ये zero point two five into N A C L, N A C L की मोलारिटी होती है, एन फैक्टर होता है, वेंट ऑफ फैक्टर होता है टू, तो इसका आई होगा आपका टू, तो आई इंटू एम करोगे तो इसका जीरो पॉइंट फाइव आएगा। यहाँ कुछ और आया नहीं, सी में नहीं होगा। इसी तरह यार तुम इसको बी डी को भी चेक करो और तुम ई को भी चेक करो, ये कितने टुकड़ों में टूटेगा, KCl दो टुकड़े, MgCl2 तीन टुकड़े, इसका आई फाइव होगा। H2O को नहीं काउंट करते, H2 आयंस में नहीं टूटता है। और ये कितने टुकड़ों में टूटेगा, ये दो टुकड़ों में टूटेगा, ये है ना KCl है और ये दो K प्लस और Cl माइनस, तो इसको भी तुम चेक करना, ठीक है, बस यही चेक करना है। तो इसमें जो करेक्ट आंसर दिया हुआ है वो दिया हुआ है ऑप्शन नंबर फोर, तो देखना ये सही है या नहीं। यानी चार पेयर ये बोलना चाह रहा है, चार पेयर का लिए आई इंटू एम की वैल्यू सेम है, नहीं ऑस्मोटिक प्रेशर सेम है। अब इनका ऑस्मोटिक प्रेशर भी सेम होगा, डेल्टा टी एफ भी सेम होगा, डेल्टा टी बी भी सेम होगा, सब कुछ सेम होगा। क्या कह रहा है, eight gram of non electrolyte solute is dissolved in एक सौ चौदह gram in octane to reduce vapour pressure to eighty percent, the इतना इज दिस इज। अच्छा अब देखिए कह रहा है एट ग्राम नॉन इलेक्ट्रोलाइट लिया था तो उसके मोल्स कितने हो जाएंगे सोल्यूट के, काम पड़ने वाला है क्योंकि एट डिवाइडेड बाय उसका मोलर मास, यही पूछा जा रहा है। फिर एक सौ चौदह ग्राम इन ऑक्टेन में डिवाइड किया तो मोल्स ऑफ सॉल्वेंट क्या हो जाएगा भैया, 114 डिवाइड बाई 114 यानी कि 1 मोल। और 20, vapour pressure obtained to reduce its vapour pressure to 80%, यानी कि जो आपका फाइनल वेपर प्रेशर है वो 80% ऑफ इनिशियल है। ठीक है, तो चलिए कर लेते हैं। P naught minus P S upon P naught, यानी ये relative lowering of vapour pressure, ये mole fraction of solute 8 by M divided by total moles, total moles है 8 बाई एम प्लस 1। पर देखो ये NEET में पूछा गया सवाल है, तो NEET में आपका ये जो, अ, ये 20% की कमी आ रही है, बहुत बड़ी कमी है, ये डाइल्यूट सॉल्यूशन नहीं है, ये कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन होना चाहिए। लेकिन NEET में हमसे हमेशा डाइल्यूट सॉल्यूशन ही लेगा, तो ये जो वैल्यू है ना इसको आप अप्रोक्सीमेटली 1 लिख देना। 8 बाई एम जो लिखा है इसको निग्लेक्ट कर दो, इग्नोर कर दो। जरा देखो यहाँ ये वैल्यू कितनी है, P naught minus P S, P naught को मान लिया 100 है, तो पी एस क्या हो जाएगा 80, 80% है, डिवाइड बाय 100 इक्वल टू क्या हो जाएगा 8 बाई एम। तो ये आ जाएगा आपका क्या, अ, 20 upon 100 equals to 8 by M, तो एम कितना आ जाएगा 40, कितना आ रहा है 40, ये रहा आंसर आपका। ठीक है, आसान क्वेश्चन था। बढ़ते हैं आगे। What weight of glucose must be dissolved in 100 gram of water to lower the vapour pressure by 0.2 mm of Hg? कितना वेट ग्लूकोज का डिसॉल्व करते हैं 100 ग्राम वाटर में ताकि आपका वेपर प्रेशर लोअर हो जाए 0.2 mm ऑफ Hg से। तो यार वही फॉर्मूला लगाना है, P A P naught minus P S, अब 0.2 दिया हुआ है और ओरिजिनल प्योर वाटर का 54.2 दिया है। ये आप खुद से करिए जरा, jee main 23 का क्वेश्चन है, खुद से करिए। इसमें weight of glucose upon mole, यानी फॉर्मूला यही लगने वाला है, P naught minus P S upon P naught equals to moles of glucose upon moles of water. ठीक है, तो पी नॉट की वैल्यू क्या दी हुई है 54.2, but P naught minus P S lower water to lower the vapour pressure by, यानी ये value P naught minus P S की सर्कल्ड वैल्यू दी है 0.2। इसको करने की कोशिश करिएगा, नहीं आता है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं आपको बताऊंगा इसको कैसे करेंगे। तो यहाँ पे आपसे क्या बोला, वेट ऑफ ग्लूकोज बताना है, तो मोल्स ऑफ ग्लूकोज को लिख देना weight of glucose upon 180। Moles of water क्या हो जाएगा 100 ग्राम अपॉन 18। बड़ा इजी क्वेश्चन लग रहा है, करके देखिएगा। फिर the following solution were prepared by dissolving 10 gram of glucose into 50 ml of water, 10 gram of urea into 50 ml of water and 10 gram of sucrose into 50 ml। सबको 10 ग्राम सबका लिया है और ढाई सौ, ढाई सौ एम एल में डाल दिया है वाटर में। तो कह रहा है ऑस्मोटिक प्रेशर का क्या है ऑर्डर होगा। तो देखो पहली बार में लगेगा अरे यार तीनों जगह पे सोल्यूट का अमाउंट सेम है तो ऑस्मोटिक प्रेशर सबका सेम होना चाहिए, हालांकि ऐसा कोई ऑप्शन ही नहीं है। तो अब आपको ये देखना है जहां सोल्यूट के मोल ज्यादा होंगे वहां सोल्यूट का नंबर ज्यादा होगा, सोल्यूट का नंबर ज्यादा होने से आपका कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी ज्यादा मिलेगी, यानी कि ऑस्मोटिक प्रेशर ज्यादा मिलेगा। तो यहाँ देखो क्या किया है, 10 ग्राम ग्लूकोज है, ग्लूकोज का मॉलिक्यूलर वेट 180 होता है, वाटर का, सॉरी वाटर नहीं, यूरिया, यूरिया का मॉलिक्यूलर वेट 60 होता है और सुक्रोज का मॉलिक्यूलर वेट 342 होता है। तो यार 10 ग्राम सबके ले रखे हैं, पर एक हल्का है 60 का ग्राम, 60 मॉलिक्यूलर वेट होता है, एक का वो है 180 और एक का 342 है। तो सबसे ज्यादा पार्टिकल कहाँ होंगे, सबसे ज्यादा पार्टिकल कहाँ मिलेंगे, जल्दी बोलो भैया, सबसे ज्यादा पार्टिकल सोचो जरा, सबसे ज्यादा पार्टिकल पता है कहाँ मिलेंगे, यूरिया में। क्यों? वेट कम है, सॉरी मॉलिक्यूलर वेट कम है, तो आपके 10 ग्राम में ज्यादा मोल्स आ जाएँगे। तो यहाँ पे आपका जो ऑस्मोटिक प्रेशर है पाई टू वो ज्यादा होगा एज कंपेयर टू क्या, ग्लूकोज। ग्लूकोज जहाँ वेट थोड़ा सा ज्यादा है, सबसे कम क्या होगा, पाई थ्री। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 1। इन्होंने P one P two P three लिख रखा है, अपन ने pi one P two pi two pi three रखा है। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, if the degree of dissociation of aqueous solution of weak monoprotic S monobasic acid is determined to be 0.3, then the observed freezing point will be percent higher than the expected theoretical freezing point will be. Okay, देखिए अगर हम लोग ऑब्जर्व की बात करें तो ऑब्जर्व्ड हमारा जो डेल्टा टी एफ आएगा वो कितना आएगा, वो आएगा I into K F into M, ठीक। और अगर हम लोग थ्योरेटिकली निकालेंगे तो कितना आएगा, थ्योरेटिकली निकालेंगे तो कितना आएगा, थ्योरेटिकली निकालेंगे तो आएगा के एफ इंटू एम। आई तो इसलिए आ जाता है ना क्योंकि वो पार्टिकल जाकर के टूट रहा है, डिसोशिएट हो रहा है। तो हमसे पूछा जा रहा है कि परसेंट इंक्रीज कितना आएगा, तो ये हमको ये निकालना है, यानी कि delta T F observe minus delta T F theoretical divided by, divided by delta T F theoretical into 100, ये वैल्यू निकालनी है। पर यार इसके लिए हमें आई निकालना पड़ेगा पहले, तो आई कितना हो जाएगा, आई होगा 1 plus N minus one alpha, 1 plus monobasic acid है, दो टुकड़ों में टूटेगा, 2 माइनस 1 इंटू अल्फा, तो 2 माइनस 1 इंटू अल्फा, अल्फा कितना है हमारा, अल्फा है हमारा 0.3, क्योंकि उसने बोला हुआ है 0.3, ये आ जाएगा 1.3 आई की वैल्यू, नहीं तो आई की वैल्यू 1.3 यहाँ उठा के रख दीजिए, 1.3 माइनस, ओ सॉरी 1.3 into, into K F into M minus I तो यहाँ थ्योरेटिकल में आना नहीं है, तो K F into M divided by कितना आ जाएगा ये, ये आ जाएगा आपका नीचे भी के एफ इंटू एम, ठीक है। देखो के एफ इंटू एम तो पूरा कैंसिल हो गया, कितना आएगा ये 1.3 माइनस 1 डिवाइडेड बाई ओ इंटू 100 भी था भैया, इंटू 100 खा गया, आज हमको लग रहा है भूख लग रही है, डिवाइडेड बाई 1 इंटू 100, तो सॉल्व करने पे कितना आ जाएगा भैया 0.3 इंटू 100, यानी कितना 30%। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, 30% ज्यादा मिलेगा आपकी एक्सपेक्टेशन से। चलिए लिखा zero point zero zero four, zero point zero zero four M K two S O four isotonic with zero point zero one M glucose solution, percentage dissociation of K two S O four will be. अच्छा अब देखिए, अगर आइसोटोनिक है तो आइसोटोनिक का मतलब है इनका I one C one चाहे K two S O four का इक्वल होना चाहिए आई टू सी टू के, किसके, आपका ग्लूकोज। तो I one कितना है इसका, I one को I one ही रहने देते हैं, into zero point double zero four equals to I two की जगह पे क्या कर देंगे, यहाँ पे वन होगा ग्लूकोज के लिए, ग्लूकोज नहीं डिसोशिएट होता है, जीरो पॉइंट जीरो वन, तो यहाँ से आई कितना आ जाएगा zero point zero one divided by zero point double zero four, तो ये डेसिमल हटेगा, ऊपर जीरो बढ़ जाएगा, ये टू पॉइंट फाइव आ रहा है। अब K two S O four जब टूटता है तो तीन टुकड़ों में टूटता है, तो यानी one plus three minus one into alpha, ये टू पॉइंट फाइव आ रहा है, तो टू अल्फा आएगा वन पॉइंट फाइव, तो यहां से अल्फा आएगा जीरो पॉइंट सेवन फाइव, तो परसेंट अल्फा कितना हो जाएगा, इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देना, यानी सेवेंटी फाइव परसेंट, ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। कह रहे the boiling point of two solvent X and Y जिनका सेम मॉलिक्यूलर वेट है are in ratio two ratio one, तो लिखते चलते हैं, काफी बड़ा सवाल है ये। तो दो बॉइलिंग पॉइंट दो सॉल्वेंट है, बॉइलिंग पॉइंट है दो सॉल्वेंट के, लेट्स से एक सॉल्वेंट हो गया ए और एक हो गया बी, तो M A equals to M B बोल रहा है, और, अ, बॉइलिंग पॉइंट यानी T A ratio T B कितना बोल रहा है, टू रेशियो वन बोल रहा है, and their enthalpy of vaporisation, O enthalpy of vaporisation यानी डेल्टा एच वैप ए ये कितना है, ये वन रेशियो टू बोल रहा है। तो कह रहा है then the boiling point elevation constant X is M times the the value of M is, कह रहा है if the boiling point elevation constant for X, अच्छा ये सॉल्वेंट एक्स और वाई थे, हम ए और बी लेके चल दिए, तो यार इसको अब मैं ए बोल रहा हूँ, इसको मैं बी बोल रहा हूँ, क्योंकि मैंने ए और बी लेकर के चल दिया। तो ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि M X, sorry M A, नहीं एम ए नहीं, elevation boiling point elevation constant यानी कि आपका के बी की बात कर रहा है, K B of A is M times K B of B, ये बोल रहा है। तो एम की वैल्यू पूछ रहा है। चलिए अभी के बी का फॉर्मूला देखा था, क्या था, आर, आर इंटू टी बी यानी बॉइलिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट का square upon, uh, delta H vap into molar mass divided by thousand. ये पूरा आपने ए के लिए लिख लिया। This should be equals to R into boiling point of B का square divided by delta H vap of B into molar mass of B divided by thousand.
और यहाँ एम इंटू और कर देना, बस इस एम की वैल्यू निकालनी है, सॉल्व कर लेते हैं। देखो रेशियो तो दिया ही हुआ है, सॉल्व हो जाएगा आराम से। आर से आर कैंसिल हो गया, एम और एम बी सेम है तो एम और एम बी कैंसिल हो गए, थाउजेंड से थाउजेंड कैंसिल हो गया। अब देखो इनका रेशियो वन रेशियो टू है, तो अगर इसको हम लोग मान लेते हैं एक्स, सॉरी एक्स नहीं, इसको मान लेते हैं अगर एक्स, तो ये हो जाएगा चलो टू एक्स, तो ये इससे ये कैंसिल हो जाएगा दो बार, नहीं। अब टी ए टी बी का रेशियो टू रेशियो वन है, तो इस, तो अगर हम इसका स्क्वायर दोनों ओर का कर दें, मतलब अगर यहाँ स्क्वायर यहाँ स्क्वायर कर देंगे तो टू का स्क्वायर इंटू वन का स्क्वायर रेशियो वन का स्क्वायर हो जाएगा, तो यानी फोर रेशियो वन हो जाएगा। तो अगर मैं इससे इसको कैंसिल करूँ तो ये फोर टाइम्स कैंसिल होगा, तो फोर इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, स्मॉल एम अपॉन टू, तो स्मॉल एम आ रहा है आपका एट, कहीं पे है option, yes option number one, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन था, लटिया देखे तो फॉर्मूले पे क्वेश्चन आ गया, NEET में नहीं आया अभी तक, jee main में आ गया। फिर है boiling point of 0.2 mole per kg solution of X is water is greater than equimolar solution of Y in water, which of the following is true in this case? ठीक है, Y बॉइलिंग पॉइंट किसका कम है, बॉइलिंग पॉइंट कम है Y का, X का बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा है, तो इसका तो एक ही मतलब होगा कि दोनों का मोलैलिटी सेम है, तो ये तो तभी हो सकता है जब X डिसोशिएट हो रहा हो, डिसोशिएट होगा तो किसके पार्टिकल बढ़ जाएँगे, पार्टिकल बढ़ जाने से नंबर ऑफ सोल्यूट पार्टिकल बढ़ जाएँगे, तो आपका, अ, जो वो है क्या बोलते हैं इसको, अ, सोल्यूट पार्टिकल बढ़ जाने से जो वो है, अ, एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट वो बढ़ जाएगा। तो मेरे ख्याल से ये होना चाहिए इसका X is undergoing dissociation water, यही करेक्ट आंसर है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। The freezing point depression constant KF of benzene is this much, freezing point और मोलालिटी दिया हुआ है, नॉन इलेक्ट्रोलाइट है, ये भी फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, डेल्टा टीएफ निकालना है। देखिए मोलालिटी दिया हुआ है, केएफ दिया हुआ है, बस मल्टीप्लाई कर देना आ जाएगा। ये भी आप ही के लिए छोड़ रहा हूं, इसको करिएगा, ट्राई करिएगा। If molality of dilute solution is double the value of well depression constant will be, देखो केएफ तो सॉल्वेंट पे डिपेंड करता है, सोल्यूट की मोलालिटी, मोलालिटी पे कोई डिपेंडेंसी नहीं है। तो अगर आप मोलालिटी को डबल ट्रिपल क्वाड्रपल कुछ भी कर दें, उससे केएफ आपका क्या रहेगा, अनचेंज्ड। केएफ आपका क्या रहेगा, अनचेंज्ड। केएफ क्या, केबी भी अनचेंज्ड रहेगा। फिर देखिए अगला क्वेश्चन है, solution of 12 gram of non electrolyte prepared by dissolving it in 1000 ml of water exerts the same osmotic pressure as that of 0.05 m glucose solution at the same temperature. The empirical formula A is this molecular of mass of A is, अच्छा ठीक है, 12 ग्राम को 1000 एमएल में डाला है, ऑस्मोटिक प्रेशर उतना ही मिल रहा है जितना 0.05 एम ग्लूकोज डाल रहा है। तो इसका मतलब दोनों क्या है, आइसोटोनिक है। आइसोटोनिक के लिए कंडीशन होती है I one C one equals to I two C two, यही कंडीशन है। पहले उसने इतनी लंबी चौड़ी कहानी लिख दी, मैं तो पढ़ते पढ़ते थक गया। तो ये ग्लूकोज के लिए देखो क्या हो जाएगा, I one zero point zero five. अब ये 12 ग्राम को आपने 1000 एम एल में डाला है, तो इसके लिए, अ, प्रिपेयर्ड बाई नॉन इलेक्ट्रोलाइट है तो I one ही ले लेते हैं भैया, कोई आइडिया दिया नहीं, I one इसका भी कर दिया। इसकी मोलैरिटी देखो कैसे लिखेंगे, 12 अपॉन इसका मोलर मास है upon volume in M L thousand into thousand, या लीटर ही में ले लेते तो बढ़िया रहता है, हजार हजार कैंसिल। तो यहाँ से एम क्या आ जाएगा, एम आ जाएगा 12 अपॉन 0.05, डेसिमल हटेगा ऊपर दो जीरो बढ़ जाएँगे, 5 से कैंसिल होगा दो चार जीरो, टू फोर्टी आ रहा है। तो मोलर मास आपका कितना हो जाएगा 240। ये jee main 23 में पूछा गया क्वेश्चन है। फिर कह रहे हैं 80 mole percent of MgCl2 is dissociated in aqueous solution, the vapour pressure of 1 molar aqueous solution MgCl2 is will be. चलिए करते हैं। 80% डिसोसिएटेड है, 80% डिसोसिएटेड है, समझना ध्यान से, यानी कि 80 मोल परसेंट डिसोसिएटेड है। इसका मतलब है कि आपका अगर इस डेटा से देखें तो अल्फा की वैल्यू 0.8 है, तो ऐसे आई निकालना पड़ेगा पहले हमको। कैसे निकालेंगे, 1 प्लस 3 माइनस 1, यानी 3 टुकड़ों में टूटता है ना, इंटू 0.8, तो 1 प्लस 1.6 यानी करने पे आ रहा है 2.6, ये आई आ रहा है, ये आई की वैल्यू आ गई, ठीक है। Vapour pressure of 1 molar aqueous solution of MgCl2 will be, vapour pressure निकालना है 1 molar aqueous solution of MgCl2। चलो देखो 1 मोलल दिया हुआ है, 1 मोलल का मतलब हुआ 1 mole of solute in 1000 gram water, यही होता है। चलो तो देखो यहाँ फॉर्मूला लगाने जा रहे हैं, P naught minus P S, original vapour pressure minus solution का वेपर प्रेशर डिवाइडेड बाई ये R L V P equals to mole fraction of solute. तो सोल्यूट का मोल है 1, टोटल मोल्स में सिर्फ सॉल्वेंट के मोल ले रहे हैं क्योंकि डाइल्यूट सॉल्यूशन एज्यूम कर रहे हैं। क्या आ जाएगा आपका क्या, 1000 upon 18, P naught, P naught, P naught, vapour pressure of pure water दिया हुआ है 50, सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर पूछा जा रहा है। अच्छा ध्यान रखते हैं मोल फ्रैक्शन ऑफ सोल्यूट से पहले आई भी लगाना पड़ेगा क्योंकि वो डिसोशिएट हो रहा है ना। <coughs> तो इसका आई है 2.6, ठीक है, अपॉन पी नॉट हो गया 50 इक्वल्स टू 2.6 इंटू 18 ऊपर जंप करके चला जाएगा, डिवाइड बाय 1000। ये 50 से 20 बार कैंसिल हो रहा है मेरे ख्याल से, ठीक है, ये 20 बार कैंसिल हो रहा है, 2 से कैंसिल हो रहा है कितनी बार, 9, 2 से कैंसिल हो रहा है 9 टाइम्स। ओफ, देखें कितना आ रहा है? नाइन से करने पे नाइन सिक्स हाँ सॉल्व करते हैं और क्या, और कोई ऑप्शन ही नहीं है। नाइन सिक्स फोर्टी fifty four, two thirty four divide by ten, twenty three, ये आ रहा है टू पॉइंट थ्री फोर, ये आ रहा है फिफ्टी माइनस पी एस। तो यहाँ से जब तुम यार पी एस निकालोगे तो fifty minus two point three four हो जाएगा। कितना होगा ये? Forty seven point six six, जो कि अप्रोक्सीमेटली नियर बाई इंटीजर करते हैं तो फोर्टी एट हो जाएगा। कहाँ लिखा है तो ऑप्शन? ये रहा, सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, बट, uh, इस टाइप के क्वेश्चन में ठीक है, अगर ऐसा आता है तो आप यही फॉर्मूला लगाइएगा, डाइल्यूट मानते हुए, कॉन्सेंट्रेटेड मानते हुए हम लोग नहीं लगाएँगे, अनलेस वो बोले कि हाँ भैया सॉल्यूशन कॉन्सेंट्रेटेड है। देखो सबसे की पॉइंट यहाँ क्या था कि मैंने जो यहाँ पे सॉल्यूट के मोल निग्लेक्ट किए, ये निग्लेक्ट करना लोग भूल जाते हैं, इस वजह से उनका क्वेश्चन गड़बड़ हो जाता है। खैर फिर on the of the following 0.1 M solution which one will exhibit largest freezing point depression, वही आई इंटू एम देखना है, जिसका आई इंटू एम ज्यादा होगा वो डिप्रेशन फ्रीजिंग पॉइंट ज्यादा लगाएगा। खुद से करिएगा इसको। Thank you. ये बहुत ही बड़ा चैप्टर तो नहीं बोलूँगा, लेकिन हाँ ये इंपॉर्टेंट चैप्टर हो सकता है। हालाँकि क्वेश्चन इससे एक या दो ही आते हैं NEET में, और jee main के लिए काफी इंपॉर्टेंट ये चैप्टर माना जाता है। तो मैंने आपको पूरा थ्योरी ONE SHOT में और पूरे न्यूमेरिकल जो पीवाईक्यू जितने मेरे से हो सके वो मैंने इंक्लूड किए हैं। बाकी की चीजें हम लोग मिलेंगे तो अगले टर्न पे डिस्कस करेंगे अगले ONE SHOT के साथ में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सेफ रहिए। कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। टाटा, thank you.